शोध अभिवृत्ति रिसर्च एप्टीट्यूड। अध्याय। शोध अभिवृत्ति रिसर्च एप्टीट्यूड। सीखने के उद्देश्य। शोध, अर्थ, प्रकार और विशेषताएँ, प्रत्यक्षवाद एवं उत्तर प्रत्यक्षवाद शोध के उपागम। शोध पद्धतियाँ प्रयोगात्मक, विवरणात्मक, ऐतिहासिक, गुणात्मक एवं मात्रात्मक। शोध के चरण। शोध प्रबंध एवं आलेख लेखन, फॉर्मेट और संदर्भ की शैली। शोध में आईसीटी का अनुप्रयोग। शोध नैतिकता। परिचय, इंट्रोडक्शन। भारत का अतीत ज्ञान से परिपूर्ण था और भारतीय संसार का नेतृत्व करते थे। मनुष्य अपने जीवन को सार्थक बनाने के लिए सदैव प्रयासरत रहता है, लेकिन सार्थक जीवन क्या है और इसे कैसे प्राप्त किया जाए? इन सब बातों का अवबोध होना को ज्ञान के रूप में परिभाषित किया जा सकता है। सरल भाषा में ज्ञान के विस्तार की हम अनुसंधान या शोध कहते हैं। यह जीवन के किसी भी क्षेत्र से संबंधित हो सकता है। अनुसंधान के बिना ज्ञान के किसी भी क्षेत्र में प्रगति नहीं हो सकती। ज्ञान प्राप्ति और समाज या यूँ कहें कि जीवन के किसी भी क्षेत्र में आने वाली समस्याओं के समाधान के लिए सदैव परंपरागत तरीकों पर निर्भर नहीं रहा जा सकता है। अनुसंधान हमें वास्तविकता के समीप लाने का निरंतर प्रयास करता है। अगर हम स्थूल स्तर मैक्रो लेवल पर देखें, हम किसी महामारी का उपचार ढूंढना चाहते हैं, प्रदूषण कम करना चाहते हैं, मंगल ग्रह पर बस्ती बसाना चाहते हैं, शिक्षण प्रणाली में सुधार करना चाहते हैं, बाजार में कोई नया उत्पाद लेके आना चाहते हैं, इन सब में सफल होने के लिए अनुसंधान आवश्यक है। अगर सूक्ष्म स्तर माइक्रो लेवल पर देखें, कोई छात्र स्मार्टफोन खरीदना चाहते हैं और वह उसके लिए विभिन्न ब्रांडों के तुलनात्मक अध्ययन करते हैं, यह भी एक अनुसंधान ही है, चाहे उसके लिए हम अभी होकर कॉन्शियसली किसी अनुसंधान विधि का प्रयोग नहीं कर रहे होते हैं। अनुसंधान समस्या निवारक होते हैं। मूलतः जब भी हमें किसी समस्या का सामना करना पड़ता है या कुछ जिज्ञासा उत्पन्न हो, हम अनुसंधान करने के लिए प्रेरित होते हैं। फलतः हम अनुसंधान के कार्य में आगे बढ़ते हैं। किसी विशेष ज्ञान क्षेत्र में शोध समस्या का समाधान या जिज्ञासा की पूर्ति में किया गया कार्य उस विशेष ज्ञान क्षेत्र का विस्तार है। हम सामान्य जीवन में ज्ञान प्राप्ति के लिए पाँच ज्ञान इंद्रियों, आँख, नाक, कान, जिह्वा और त्वचा, यानी व्यक्तिगत अनुभव, पर्सनल एक्सपीरियंसेस पर आश्रित होते हैं, परंतु इनकी अपनी एक सीमा है। इसमें व्यक्तिनिष्ठता, सब्जेक्टिविटी की संभावना अधिक रहती है। यह अनुभूति, परसेप्शन से भी संबंधित है। हम एक ही घटना को अलग-अलग रूप से देखते हैं। वास्तविक तथ्यों, सिद्धांतों और अवधारणाओं से परिचित होना भी सामान्यतः ज्ञान का प्रतीक माना जाता है। ज्ञान प्राप्त करना एक सतत प्रयास है। अनुसंधान किसी भी उच्च शिक्षा संस्थान के लिए महत्वपूर्ण है। अनुसंधान की परिभाषा, डेफिनेशन ऑफ रिसर्च। अनुसंधान द्वारा हम नए तथ्यों को दूध निकालते हैं। अनुसंधान को शोध, गवेषणा, ओज, अन्वेषण, मीमांसा, अनुशीलन, परिशीलन, आलोचना, रिसर्च आदि नामों से भी अभिहित किया जाता है। अनुसंधान, रिसर्च दो शब्दों से मिलकर बना है, री एंड सर्च अर्थात पुनः खोज या कुछ नया जानने संबंधी खोज। ये एक प्रकार से सही तथ्य प्राप्त करने के लिए अन्वेषण है। अनुसंधान विशेष कौशलों का एक संग्रह है, यह सोच का एक ढंग है और या किसी विषयवस्तु के विभिन्न पहलुओं की गंभीर रूप से जाँच करता है।
Advanced learners dictionary advanced learners dictionary के अनुसार अनुसंधान विशेष रूप से नए तथ्यों की खोज के लिए एक सावधानीपूर्ण जांच है। J W Cresswell J W Creswell के अनुसार अनुसंधान किसी विषय के बारे में जानकारी को एकत्रित करने एवं उसका विश्लेषण करने की प्रक्रिया है। यहाँ बहुत सारी परिभाषाएं दी जा सकती हैं। विभिन्न परिभाषाओं से एक सामान्य सहमति प्राप्त होती है कि अनुसंधान जांच की एक व्यवस्थित और विधिपूर्वक प्रक्रिया या विधिवत अन्वेषण सिस्टमैटिक इन्वेस्टिगेशन है। अनुसंधान वैज्ञानिक पद्धति पर आधारित होता है, इसलिए इस पर आधारित ज्ञान भी वस्तुपरक या वस्तुनिष्ठ ऑब्जेक्टिव होता है। वैज्ञानिक पद्धति के अंतर्गत तथ्यों की व्याख्या करना, उनका वर्गीकरण एवं व्यवस्थित अवलोकन को समावेशित किया जाता है। अनुसंधान मूल रूप से वैज्ञानिक दृष्टिकोण साइंटिफिक अप्रोच पर आधारित है, फिर चाहे विषय मौलिक विज्ञान बेसिक साइंसेस जैसे कि भौतिकी, रसायन हो या फिर सामाजिक विज्ञान सोशल साइंसेस जैसे कि इतिहास, दर्शन शास्त्र इत्यादि हो। अनुसंधान निश्चित सोपानों से युक्त एक ऐसी अच्छी तरह सोची समझी प्रक्रिया है जिसके माध्यम से समस्या विशेष के समाधान हेतु कुछ नवीन ज्ञान की प्राप्ति अथवा पुराने ज्ञान के आवश्यक संशोधन का मार्ग तय किया जाता है। मान लीजिए कि आप एक शिक्षक हैं। शिक्षक होने के नाते आपके सामने अनुसंधान के योग्य क्या विषय या प्रश्न हो सकते हैं? एक, ग्रामीण छात्रों की कौन सी विशिष्ट परिस्थितियां एवं समस्याएं होती है? दो, इन विशिष्ट परिस्थितियों के कौन से संभावित कारण हैं? तीन, किसी शिक्षण संस्थान की शिक्षा पद्धति से विद्यार्थियों के माता-पिता कितने संतुष्ट हैं? चार, शिक्षण पद्धति में परिवर्तन से छात्रों की बोध शक्ति पर क्या संभावित प्रभाव होगा? अनुसंधान के लिए अंतहीन प्रश्न एवं विषय हो सकते हैं। दर्शन शास्त्र में ज्ञान एवं अनुसंधान से संबंधित कुछ रोचक बातें। नेट की परीक्षा में कई बार इस प्रकार के प्रश्न पूछे गए हैं। इससे अनुसंधान के बारे में भी कई तथ्य स्पष्ट होते हैं। यदि हम 20वीं शताब्दी के दूसरे भाग, विशेषकर अंतिम दो दशकों को सूचना का विस्फोट माना जाता है, तो 21वीं शताब्दी के आरंभ को ज्ञान का विस्फोट कह सकते हैं। ज्ञान का अर्थ है सूचना, चिंतन एवं तर्क। हमारी सभ्यता में ज्ञान को बहुत उच्च स्थान दिया गया है। अस्तो मा सद्गमय, तमसो मा ज्योतिर्गमय, हे प्रभु हमें असत्य से सत्य, अंधकार से प्रकाश की ओर ले चलो। ज्ञान का उद्देश्य अज्ञान को समाप्त करना है। ज्ञान बल है, ये संशय का नाशकारी है, यह मंथन पर आधारित है और विकास का मार्ग प्रशस्त करता है। ज्ञान की उत्कट अभिलाषा अनेक आविष्कारों को जन्म देती है। हमारा साहित्य, महापुरुषों का जीवन, अध्यापक, अनुभव, आत्मचिंतन, विज्ञान, कंप्यूटर, स्वाध्याय आदि ज्ञान के विभिन्न स्रोत है। हम पिछले अध्याय में दर्शनवाद, दर्श का अर्थ है देखना, के विभिन्न रूपों आदर्शवाद, प्रकृतिवाद तथा प्रयोगवाद आदि की चर्चा कर चुके हैं। दार्शनिक चक्र के विभिन्न अवयव है विस्मय की भावना, संदेह, डाउटिंग, मीमांसा, क्रिटिसिज्म, चिंतन, रिफ्लेक्शन, तटस्थता, डिटैचमेंट है।
आइए अब कुछ और बातों को जान ले। तत्व मीमांसा मेटाफिजिक्स यह सत्य के स्वरूप की खोज है, यह अस्तित्व, समय, स्थान आदि का बोध है। ज्ञान मीमांसा एपिस्टेमोलॉजी इसे रोचक शब्दों में ज्ञान का ज्ञान कहते हैं। ज्ञान कैसे प्राप्त किया जाए? यह ज्ञान के स्रोत, प्रकृति, विषय क्षेत्र तथा ज्ञान प्राप्ति की विधियों के बारे में है। एपिस्टेमोलॉजी शब्द का उपयोग सर्वप्रथम फ्रेडरिक फेरीर फ्रेडरिक फेरिया ने किया था। ज्ञान प्राप्ति के मार्ग। ज्ञान प्राप्ति के मुख्य दो मार्ग है, तर्कवाद और अनुभववाद। एक, तर्कवाद रैशनलिज्म इसमें यह माना गया है कि मस्तिष्क का इंद्रियों पर नियंत्रण होता है। इसमें तर्क अनुभव से पहले आता है, यह निगमन डिडक्शन से संबंधित है, जिसकी चर्चा अनुसंधान के प्रकारों के अंतर्गत की गई है। दो, अनुभववाद एम्पिरिसिज्म इसमें इंद्रियों को मस्तिष्क ऊपर माना गया है, इससे इंद्रियों द्वारा संसार से प्राप्त कच्चे आंकड़े मस्तिष्क तक जाते हैं। इसके बिना कोई ज्ञान उत्पन्न नहीं हो सकता। इसको आगमन से संबंधित किया जा सकता है। अनुसंधान रूप निदर्शन रिसर्च पैराडाइम दो प्रकार के होते हैं। प्राकृतिक विज्ञान नेचुरल साइंसेज जैसे कि भौतिकी, रसायन आदि एवं सामाजिक विज्ञान सोशल साइंसेज जैसे इतिहास, समाजशास्त्र आदि की अनुसंधान प्रक्रियाओं में अंतर होता है। एक प्रत्यक्षवादी रूप निदर्शन पॉजिटिविस्ट पैराडाइम इसके अनुसार सामाजिक विज्ञान में शोध वैसे ही होना चाहिए जैसे कि प्राकृतिक विज्ञान में होती है। इसके अनुसार शोध यथासंभव संरचित होना चाहिए, दूसरे शब्दों में अनुसंधान मात्रात्मक होना चाहिए। इसका वर्णन अनुसंधान के प्रकारों के अंतर्गत किया गया है। नियतिवाद डिटर्मिनिज्म का अर्थ है कि घटनाएँ अन्य परिस्थितियों की वजह से घटित होती है। इसलिए भविष्यवाणी और नियंत्रण के उद्देश्य से कारक कारणीय संबंध को समझना आवश्यक है। दो, व्याख्यात्मक रूप निदर्शन इंटरप्रेटिव पैराडाइम इसको हम अधिकतर गुणात्मक अनुसंधान से संबंधित करते हैं। इसके अनुसार शोध प्रारूप लचीला होना चाहिए। गुणात्मक अनुसंधान की विस्तृत चर्चा अनुसंधान प्रकारों के अंतर्गत की गई है। नेट परीक्षा में वेस्टर्न वर्स्टेहन रूप निदर्शन पर प्रश्न पूछा गया जो कि व्याख्यात्मक रूप निदर्शन जैसा है, समाजशास्त्र और मानवशास्त्र से संबंधित है। इसको मैक्स वेबर, मैक्स वीहा ने नामित किया। प्राकृतिक विज्ञान नेचुरल साइंसेज में शोध के लिए अक्लेरन शब्द का प्रयोग किया जाता है। प्रत्यक्षवाद एवं उत्तर प्रत्यक्षवाद शोध के उपागम। Positivism and post positivistic approaches in research. प्रत्यक्षवाद पॉजिटिविज्म की स्थापना 19वीं शताब्दी में फ्रांसीसी दार्शनिक अगस्ट काम न्यूगस्ट कॉम्टी द्वारा की गई। तत्पश्चात Francis Bacon, John Seeke, Isaac Newton और समकालीन विचारकों Moritz Schlick, Ernst Mach, Rudolf Lab द्वारा प्रत्यक्षवाद को दूसरों के बीच परिलक्षित किया गया। एनडीएनेट के छात्र एक बार इसी पृष्ठ पर वर्णित दर्शनशास्त्र को भी देख ले जो कि शोध उपागम से संबंधित है। अगस्ट कॉम्टे ने कोर्स ऑफ पॉजिटिव फिलोसफी 1829, elementary treatise on analytic geometry 1843, the philosophical treatise on popular astronomy 1844 और the discussion on the positive spirit पर काम किया। कॉम्टे ने भी इस शोध से संबंधित धर्मशास्त्र तुल्य चरण को तीन भागों में विभाजित किया। एक, जीववाद एनिमिज्म, दो, बहुदेववाद पॉलीथेइज्म, तीन, एकेश्वरवाद मोनोथीज्म।
केवल वैज्ञानिक पद्धति से प्राप्त ज्ञान को ही उपयुक्त, विश्वसनीय व प्रामाणिक मानता है। कॉम्टे ने मानवीय ज्ञान की प्रत्येक विषय शाखा को अपनी प्रौढ़ावस्था तक पहुँचने के लिए तीन सोपानों से होकर गुजरना स्वीकार किया है। उनके अनुसार समाज का विकास मानव बुद्धि के द्वारा ही होता है और इसकी तीन अवस्थाएँ हैं। एक, धर्मभीरु या मिथ्यापूर्ण अवस्था। दो, अधिभौतिक अवस्था तथा तीन, वैज्ञानिक या प्रत्यक्षवादी अवस्था। चेकन ने प्रस्तावित किया कि दार्शनिकों को प्रकृति की सीमाओं, लिमिट्स ऑफ नेचर से परे भटकने का प्रयास नहीं करना चाहिए। इसका अर्थ है कि हम हर स्थिति में प्रत्यक्ष रहे। सेंट साइमन ने अपने विज्ञान में मनुष्य के विज्ञान पर सकारात्मक शब्द को लागू किया, जो उन तथ्यों पर आधारित थे जिन्हें देखा और विश्लेषण किया गया है। इस प्रकार प्रत्यक्षवाद हमें बाह्य स्वरूप, एक्सटर्नलिज्म पर ध्यान केंद्रित करने के लिए प्रेरित करता है। प्रत्यक्षवाद एक साझा विश्व दृष्टिकोण है जो एक ही अनुशासन, मान्यताओं और मूल्यों का प्रतिनिधित्व करता है और यह भी बताता है कि समस्याओं का समाधान कैसे किया जाता है। प्रत्यक्षवादी शब्द का कोई नकारात्मक अर्थ नहीं है। दर्शन शास्त्र में प्रत्यक्षवाद मुख्य रूप से इस विचार का पालन करता है कि अवलोकन, इंद्रियों और माप के माध्यम से प्राप्त तथ्यात्मक ज्ञान भरोसेमंद है। विश्लेषणों को जन्म देते हैं। यहाँ शोधकर्ता की भूमिका एक प्रकार के प्रत्यक्षवाद मात्रात्मक टिप्पणियों पर निर्भर करता है, जो सांख्यिकीय उद्देश्य से डेटा संग्रह और व्याख्या तक सीमित है। वह अध्ययन का स्वतंत्र और अध्ययन के भीतर मानव हितों के लिए कोई प्रावधान नहीं। प्रवाद आमतौर पर कटौतीत्मक दृष्टिकोण अपनाते हैं। एकाग्रता तथ्यों पर होती है। शोधकर्ता स्वतंत्र है, जिसका अर्थ है प्रतिभागियों के साथ न्यूनतम संपर्क बनाए रखना और शोध विशुद्ध रूप से उद्देश्यपूर्ण है और दुनिया बाहरी है। एक वास्तविकता है, एक संभावना के भीतर ज्ञान प्राप्त करने का योग्य प्रयास। प्रत्यक्षवाद पर आधारित पाँच मुख्य सिद्धांतों का निम्न प्रकार से वर्णन किया गया है। एक, विज्ञानों में जाँच के तर्क में कोई अंतर नहीं है। दो, व्याख्या करना और भविष्यवाणी करने का प्रयास। तीन, यहाँ प्रेरक तर्क, इंडक्टिव रीजनिंग मुख्य दृष्टिकोण है और परिकल्पना, हाइपोथेसिस को प्रक्रिया के दौरान परीक्षण किया जाना है। चार, सामान्य ज्ञान, कॉमन सेंस, जिसको विज्ञान से अलग रखा जाता है, को शोध निष्कर्षों को पूर्वाग्रह करने की अनुमति नहीं दी जानी चाहिए। पाँच, विज्ञान को मूल्य मुक्त, वैल्यू फ्री माना जाता है। प्रत्यक्षवाद से संबंधित अन्य पहलू जो कि परीक्षा के दृष्टिकोण से भी महत्वपूर्ण हो सकते हैं। एक, ऑन्टोलॉजी। ऑन्टोलॉजी यह सामाजिक वास्तविकता की प्रकृति है, वास्तविक, बाहरी, स्वतंत्र, एक सच्ची वास्तविकता, सार्वभौमिकता, कणमय, ग्रैन्युलर वस्तुएँ और आदेशित। दो, एपिस्टेमोलॉजी। एपिस्टेमोलॉजी यह ज्ञान प्राप्ति का ढंग या की पद्धति है, वैज्ञानिक पद्धति, अवलोकन योग्य और औसत दर्जे के तथ्य, कानून की तरह सामान्यीकरण करना, संख्याओं पर ध्यान, कारण और स्पष्टीकरण के रूप में योगदान। तीन, एशियोलॉजी। एक्सियोलॉजी यह नैतिकता और मूल्य प्रणाली से संबंधित है, मूल्य मुक्त शोध, शोधकर्ता का पूर्वाग्रह से मुक्त होना यानी शोध का तटस्थ और स्वतंत्र होना।
चार, कार्यप्रणाली या शोध पद्धति, रिसर्च मेथडोलॉजी। यह एक ऐसा प्रतिमान है जो हमें कुछ प्रश्न पूछने और व्यवस्थित जांच के लिए उचित दृष्टिकोण का उपयोग करने की ओर ले जाता है। हमें दुनिया का अध्ययन कैसे करना चाहिए? विशेष रूप से प्रत्यक्षवाद विज्ञान के निम्नलिखित पहलुओं पर निर्भर करता है। एक, विज्ञान नियतात्मक डिटर्मिनिस्टिक है, संबंधों का कारण और प्रभाव। दो, विज्ञान यांत्रिकी मैकेनिस्टिक है, शोधकर्ता विशिष्ट अनुसंधान विधियों के आवेदन के माध्यम से सिद्ध या अव्यवस्थित होने के लिए परिकल्पना विकसित करते हैं। तीन, विज्ञान विधियों का उपयोग करता है, प्रतिदर्श का चयन, उसका माप, विश्लेषण और परिकल्पना के बारे में निष्कर्ष तक पहुंचना। चौदह, विज्ञान अनुभववाद एम्पिरिसिज्म से संबंधित है, विज्ञान का मूल्यांकन उद्देश्य की तुलना के रूप में किया जाता है, जैसा कि देखा या मापा जाता है। प्रत्यक्षवाद की सीमाएं, लिमिटेशंस ऑफ पॉजिटिविज्म। एक, प्रत्यक्षवाद ज्ञान के एक वैध स्रोत के रूप में अनुभव पर निर्भर करती है। दो, प्रत्यक्षवाद मानता है कि सभी प्रकार की प्रक्रियाओं को व्यक्तियों या व्यक्तियों के बीच संबंधों के कार्यों की एक निश्चित भिन्नता के रूप में माना जा सकता है। तीन, व्यावसायिक शोध, बिजनेस स्टडीज जैसे अध्ययनों में प्रत्यक्षवाद को अपनाने पर इसकी आलोचना भी की जा सकती है। चार, कभी-कभी प्रत्यक्षवाद तत्वमीमांसा की अस्वीकृति है। यह एक ऐसी स्थिति है जो धारण करती है कि ज्ञान का लक्ष्य केवल उन घटनाओं का वर्णन करना है जो हम अनुभव करते हैं। उत्तर प्रत्यक्षवाद, पोस्ट पॉजिटिविस्ट। प्रत्यक्षवाद के प्रचलन के बाद कोलिंस के अनुसार हम चार समाजशास्त्रीय परंपराओं का निम्न भागों वर्गीकरण कर सकते हैं। एक, संघर्ष की परंपरा, ट्रेडिशन ऑफ कॉन्फ्लिक्ट। समाज स्वाभाविक रूप से संघर्षपूर्ण है। दो, उपयोगितावादी तर्कवादी परंपरा, यूटिलिटेरियन रैशनलिस्ट ट्रेडिशन। मनुष्य तर्कसंगत है। तीन, समग्र परंपरा, होलिस्टिक ट्रेडिशन। दुखोमियान, दुर्खेम। चार, सूक्ष्म अंतःक्रियात्मक माइक्रो इंटरैक्शनिस्ट अंतःक्रिया का सूक्ष्म संबंधित स्तर पर विश्लेषण किया जाना चाहिए। इनके अनुसार प्रत्यक्षवाद का भी सिद्धांत भी कुछ बदल जाते हैं। उत्तर प्रत्यक्षवाद दृष्टिकोण पद्धतिगत बहुलवाद, मेथडोलॉजिकल प्लूरलिज्म का समर्थन करता है। यह इस धारणा पर आधारित है कि किसी विशेष अध्ययन में लागू की जाने वाली विधि का चयन शोध प्रश्न के आधार on the basis of question पर किया जाना चाहिए। यहाँ पर वर्णित अनुसंधान एक उत्तर प्रत्यक्षवाद दृष्टिकोण अपना लेता है। ऐसी स्थिति में व्याख्यात्मक शोध इंटरप्रेटिव रिसर्च को दो प्रकार से लागू किया जाता है। पहला, प्रत्यक्षवादी अध्ययन पॉजिटिविस्ट रिसर्च से पहले आयोजित एंड यूजर कंप्यूटिंग के एक खोजपूर्ण अध्ययन एक्सप्लोरेटरी रिसर्च में। दूसरा, प्रत्यक्षवाद अध्ययन के साथ समवर्ती कॉन्करेंटली उपयोगकर्ता खोज व्यवहार के एक अध्ययन में किया गया। यह ध्यान रखना महत्वपूर्ण है कि उत्तर प्रत्यक्षवाद का प्रत्यक्षवाद से काफी संबंध है, लेकिन सामाजिक विज्ञान में अधिकांश शोध दृष्टिकोण और अभ्यास आज उत्तर प्रत्यक्षवाद में ज्यादा फिट हो रहे हैं।
इक्कीसवीं सदी की शुरुआत के साथ शोध का ध्यान वास्तविकता, रियलिटी से अधिक विवेचनात्मक या सूक्ष्मात्मक वास्तविकता, क्रिटिकल रियलिटी में स्थानांतरित हो गया। भौतिक विज्ञानी वर्नर हाइजेनबर्ग और नील्स बोर ने इस पर ध्यान केंद्रित किया। बलपूर्वक निश्चितता, फोर्सफुल कंस्ट्रक्शन से संभाव्यता, प्रोबेबिलिटी पर बल दिया गया। अब वैज्ञानिक को एक ऐसे व्यक्ति के रूप में चित्रित किया था जो ज्ञान का निर्माण करता है, बजाय केवल प्रकृति के नियमों को से देखने के चाहे वैज्ञानिक जितनी भी ईमानदारी से पालन करे, श परिणाम न तो पूरी तरह से उद्देश्यपूर्ण होते हैं, न ही निश्चित रूप से नहीं है। इसलिए अब तार्किक प्रत्यक्षवाद के कम सख्त रूप का वर्णन करता तार्किक अनुभववादी इस विचार का समर्थन करते हैं। एक लाख सफेद हंस यह साबित नहीं कर सकते कि सभी सफेद हैं, लेकिन एक काला हंस इस विवाद को खारिज कर सकता है। गंभीर यथार्थवाद मानता है कि टिप्पणियों में त्रुटि हो सकती है, सिद्धांतों को संशोधित किया जा सकता है। वास्तविकता को निश्चितता है साथ नहीं जाना जा सकता है। अनुसंधान के महत्वपूर्ण उद्देश्य, इंपॉर्टेंट ऑब्जेक्टिव्स ऑफ रिसर्च। वैश्वीकरण के वर्तमान दौर में उच्च शिक्षा की सहज उपलब्धता और उच्च शिक्षा संस्थानों को शोध से अनिवार्य रूप से जोड़ने की नीति ने शोध की महत्ता को बढ़ा दिया है। आज शैक्षिक शोध का क्षेत्र विस्तृत और सहुआ है। अनुसंधान के एक या एकाधिक उद्देश्य हो सकते हैं। एक, किसी नई घटना से परिचित होना या किसी क्षेत्र में नई अंतर्दृष्टि का विकास करना। दो, वर्तमान ज्ञान का संश्लेषण एवं समीक्षा करना। तीन, वर्तमान परिस्थितियों की जांच करना एवं समस्याओं का समाधान करने का प्रयत्न करना। चार, सामान्य मुद्दों का विश्लेषण एवं अन्वेषण करना। पांच, एक नई प्रक्रिया या प्रणाली का सृजन करना। शिक्षा की नई नई शाखाओं का जन्म वस्तुतः इसी ज्ञान विस्तार की स्वाभाविक परिणति है। पत्रकारिता, लोक प्रशासन, प्रबंधन आदि कुछ ऐसे विषय हैं जो कार्य क्षेत्र की जरूरतों के आधार पर विकसित हुए हैं। शोधात्मक गतिविधियों से न केवल विषयों का विस्तार या समृद्धि होती है, वरनु नए नए शैक्षिक अनुशासन का उद्भव होता है जो अपने विषय क्षेत्र की विशेषज्ञता का प्रतिनिधित्व करते हैं। वैश्वीकरण और सूचना प्रौद्योगिकी के विस्तार ने पूरी दुनिया के ज्ञान तंत्र की सीमाओं को खोल दिया है। इससे प्रत्येक अध्ययन का विषय स्वयं को समृद्ध करने की स्थिति में है। इस वातावरण में शोध के माध्यम से प्रत्येक शैक्षिक अनुशासन परस्पर संवाद की प्रक्रिया में है। फलतः अंतरानुशासनात्मक अनुसंधान, इंटरडिसिप्लिनरी रिसर्च का महत्व बढ़ा है। इससे विभिन्न शैक्षिक विषयों का परस्पर आदान प्रदान संभव हुआ है। पाश्चात्य शोध परंपरा विशेषज्ञता, स्पेशलाइजेशन है। ज्ञान मार्ग में आगे बढ़ता हुआ शोधार्थी अपने विषय क्षेत्र में विशेष और पुनः अति विशेषता, सुपर स्पेशलाइजेशन प्राप्त रहता है। अनुसंधान की विशेषताएं, कैरेक्टरिस्टिक्स ऑफ रिसर्च। जैसा कि हम जान चुके हैं कि अनुसंधान वैज्ञानिक विधि या दृष्टिकोण है, इसलिए विज्ञान की परिभाषा के अनुरूप अनुसंधान का भी पूर्वाग्रहों, हियासिस, पूर्व धारणाओं, प्रेजुडिसेस और व्यक्तिपरक होना, बीइंग सब्जेक्टिव जैसी त्रुटियों से मुक्त रहना आवश्यक है। इस तथ्य को ध्यान में रखते हुए एक अच्छी अनुसंधान प्रक्रिया में निम्नलिखित विशेषताएं होनी चाहिए।
एक, वस्तुनिष्ठता, ऑब्जेक्टिविटी। यह अनुसंधान का सबसे महत्वपूर्ण पहलू है, बाकी गुण इससे संबंधित है। सबसे पहले हम वस्तुनिष्ठता की समझ ले। यह घटनाओं या वस्तुओं को बिना किसी पूर्वाग्रह या भेदभाव के देखना है। शोधकर्ता का पूर्वाग्रह से मुक्त होना आवश्यक है। वह दूसरों के विचारों का सम्मान करे, परंतु साक्ष्यों के भली भांति परीक्षण और सत्यापन के बाद। अनुसंधान प्रक्रिया एवं इसके परिणाम शोधकर्ता की स्वयं की उपस्थिति, व्यवहार और दृष्टिकोण से प्रभावित नहीं होने चाहिए। यह उद्देश्य सामाजिक विषयों में और भी अधिक महत्वपूर्ण हो जाता है। उदाहरणतः यदि एक शहरी मूल का व्यक्ति किसी ग्रामीण विषय पर शोध कर रहा है, तो अतीत में उसका किसी ग्रामीण व्यक्ति के साथ अच्छा या बुरा अनुभव उस शोध को प्रभावित न करे। पूर्वाग्रह से बचने के लिए अनुसंधान विधियों की गंभीर जांच आवश्यक है। मान लीजिए कोई शोधकर्ता ग्रामीण और शहरी क्षेत्रों में शिक्षा के स्तर के बारे में तुलनात्मक अध्ययन कर रहा हो। यदि वह इस पूर्वाग्रह की मन में रख कर चले कि सभी ग्रामीण लोग पढ़ना लिखना ही नहीं चाहते या सभी शहरी लोग बहुत शिक्षित हैं, तो उससे उसका पूरा शोध प्रभावित हो सकता है। दो, विश्वसनीयता, रिलायबिलिटी। अनुसंधान के संदर्भ में विश्वसनीयता, रिलायबिलिटी, स्थिरता, कंसिस्टेंसी, सत्यापनशीलता, वेरिफिबिलिटी सहसंबंधित विशेषताएं हैं। विश्वसनीयता को हम स्थिरता भी कह सकते हैं। यथासंभव शोध स्थिर, कंसिस्टेंट परिणाम प्रस्तुत करें। मान लीजिए कि किसी शोधकर्ता ने दिल्ली के छात्रों के परीक्षा परिणामों पर सोशल मीडिया का प्रभाव जानने के लिए शोध की और किसी निष्कर्ष पर पहुंचा। यदि कुछ अंतराल पर समान स्थितियों में शोध प्रक्रिया को दोहराने के बाद परिणाम पहले से बिल्कुल भिन्न आते हैं, तो इसका अर्थ यह है कि शोध प्रक्रिया विश्वसनीय नहीं है, उसमें कुछ त्रुटि रह गई है। विश्वसनीयता गुणांक, रिलायबिलिटी कोएफिशिएंट को हम संकल्प का गुणांक, कोएफिशिएंट ऑफ डिटर्मिनेशन भी कहते हैं। विश्वसनीयता को सत्यापनशीलता, वेरिफिबिलिटी या पुनरावृत्ति, रिप्लिकेबिलिटी भी कहा जाता है। कुछ अलग संदर्भ में विश्वसनीयता को आंग्ल भाषा में क्रेडिबिलिटी, क्रेडिबिलिटी कहते हैं, जिसके अनुसार शोध में जानकारी प्राप्त करने के लिए अच्छे स्रोत और सर्वश्रेष्ठ प्रक्रियाओं का प्रयोग होना चाहिए। प्राथमिक और गौण आंकड़ों, प्राइमरी एंड सेकेंडरी डेटा के बीच में संतुलन बनाए रखना आवश्यक है। सटीक स्रोत अनुसंधान की विश्वसनीयता को बढ़ाते हैं और त्रुटिपूर्ण स्रोत इसकी विश्वसनीयता को कम करते हैं। प्राथमिक और गौण आंकड़ों का वर्णन आगे किया गया है। तीन, निश्चयात्मकता, डेफिनेटनेस। यह विधि की प्रक्रिया और परिणाम दोनों पर ही लागू होता है। यहाँ सूचनाओं अथवा प्रदत्तों के नियोजन, संकलन, परीक्षण इत्यादि सभी चरणों में इस बात का ध्यान रखा जाना चाहिए। चार, वैधता, वैलिडिटी। यह भी विश्वसनीयता से संबंधित है। वैधता का अर्थ है कि अनुसंधान किसी भी वस्तुनिष्ठ, सब्जेक्टिव और व्यवस्थित त्रुटि, सिस्टमैटिक एरर से मुक्त होना चाहिए। अनुसंधान के संदर्भ में वैधता मुख्य रूप से प्रक्रियाओं, प्रोसीजर, अनुसंधान उपकरणों, रिसर्च इंस्ट्रूमेंट्स, परीक्षण आदि की यथार्थता से संबंधित है। इसको सुनिश्चित करने का अर्थ है कि अनुसंधान सही दिशा में अग्रसर है। शोध में वैधता का होना इसलिए भी आवश्यक है क्योंकि शोध में हम समय, धन और अन्य स्रोतों का निवेश करते हैं।
हर समाज में पारिभाषिक शब्दों के अलग मायने हो सकते हैं। मान लीजिए कि शोध का विषय गाँवों में गरीबी का विस्तार जानना है, हमें यहाँ गरीबी को स्थानीय मानकों के अनुसार परिभाषित करना पड़ेगा, आमदनी, संपत्ति आदि। भारतीय परिस्थितियों में जापान या संयुक्त राज्य अमेरिका के गरीबी मानकों को लागू करना उपयुक्त नहीं होगा। साधारणतया वैधता को विश्वसनीयता की तुलना में अधिक महत्वपूर्ण माना गया है। अनुसंधान के लिए जरूरी है कि अवधारणाओं को यथासंभव सही ढंग से परिभाषित किया जाए ताकि उनके मापन के दौरान कोई त्रुटि न रह जाए। विभिन्न प्रकारों की वैधता का निम्नलिखित रूपों में वर्णन किया गया है। ए. आंतरिक वैधता इंटरनल वैलिडिटी उच्च आंतरिक वैधता को सुनिश्चित करने का अर्थ दो या अधिक चरों के बीच बेहतर करणीय संबंध कॉजल रिलेशनशिप स्थापित करने में क्षमता है। आंतरिक वैधता प्रयोगशाला में प्रयोगों के बारे में ज्यादा सत्य है, जहां कारण और प्रभाव कॉज एंड इफेक्ट संबंध अधिक स्पष्ट रूप से स्थापित होता है। बी. बाह्य वैधता एक्सटर्नल वैलिडिटी इसका अर्थ है कि अध्ययन को प्रभावित कर सकने वाले बाहरी कारकों को नियंत्रित करना है। उदाहरण के लिए सामाजिक विज्ञान सर्वेक्षण में एक प्रतिवादी रिस्पोंडेंट की प्रतिक्रिया की एक गैरभागीदार प्रेक्षक नॉन पार्टिसिपेंट ऑब्जर्वर की उपस्थिति मात्र से प्रभावित हो सकती है। उदाहरण के लिए किसी विद्यालय में शिक्षक को प्रभावशीलता इफेक्टिवनेस को जानने के लिए शोध किया जा रहा है, विद्यार्थी अपनी प्रतिक्रिया रिस्पॉन्स दे रहे हों तो उस दौरान शिक्षक की मौजूदगी उनकी प्रतिक्रिया को प्रभावित कर सकती है और उससे शोध के परिणाम भी प्रभावित होंगे। ऐसा इसलिए हो सकता है क्योंकि संभवतः छात्रों के मन में उस शिक्षक से भय हो। शोध में आंतरिक वैधता को विश्वसनीयता और बाह्य वैधता को सामान्यीकरण जनरलाइजेबिलिटी से जोड़ा जाता है। सी. शुद्धता या यथार्थता एक्यूरेसी इसका वैधता से निकट संबंध है। यह वह विशेषता है जिसके अंतर्गत शोध प्रक्रियाएं, शोधोपकरण और साधन एक दूसरे से पूर्ण रूप से संबंधित होने चाहिए। शुद्धता की तभी मापा जा सकता है यदि अनुसंधान साधनों का यथासंभव उचित ढंग से चयन किया गया हो। शोध प्रक्रिया के हर चरण का कड़ा परीक्षण किया जाना चाहिए। डी. सामान्यीकरण जनरलाइजेबिलिटी सामान्यीकरण सिद्धांत स्थापित करना हर शोध का मूल उद्देश्य होना चाहिए। शोध के इस लक्षण की दो स्तरों पर वर्णित किया जा सकता है। आई. सामान्यता शोध समष्टि पॉपुलेशन के छोटे से भाग पर होती है जिसे प्रतिदर्श सैंपल कहा जाता है, पर इसके निष्कर्षों को समष्टि पर लागू माना जाता है। टू। शोध प्रक्रिया के निष्कर्षों के बाद एक विकसित अवधारणा कंसेप्ट डेवलपमेंट को सभी समान स्थितियों में सत्य माना जाता है। भौतिकी, रसायन जैसे प्राकृतिक विज्ञानों में सामान्यीकरण करना सरल होता है। उदाहरण के लिए न्यूटन न्यूटन केपलेर केपलर के सिद्धांत की सत्यापता स्थापित हो चुकी है। ये सब जगह लागू होते हैं। सामाजिक विज्ञान के विषयों जैसे कि दर्शन शास्त्र, राजनीति विज्ञान, इतिहास आदि में पूर्ण रूप से सामान्यीकरण करने की संभावना कम होती है, क्योंकि यहाँ शोध की इकाई मानव व्यवहार है जो कि निरंतर परिवर्तनशील है। अनुभवात्मक अनुसंधान एक्सपीरियंशियल रिसर्च पाँच। अनुसंधान वास्तविक स्थिति के एक या अधिक पहलुओं पर होती है तथा प्रत्यक्ष अनुभवों या शोधकर्ता द्वारा किए गए अवलोकन पर आधारित है।
छह कार्यकारण संबंध की महत्ता, कॉज एंड इफेक्ट विज्ञान यह कल्पना करके चलता है कि वर्तमान में जो घट रहा है उसके पीछे कुछ कारण विद्यमान है और भविष्य में भी जो होगा उसके भी कुछ कारण रहेंगे। सात अनुसंधान चक्रीय होता है। रिसर्च is circular शोध एक चक्रीय प्रक्रिया है क्योंकि यह एक समस्या के साथ शुरू होती है एवं समस्या के साथ ही समाप्त। हम एक समस्या का समाधान ढूंढते हैं, लेकिन तब तक कुछ और उससे संबंधित कोई और समस्या सामने आ जाती है, फिर शोध द्वारा उसका निदान करो। यह प्रक्रिया निरंतर चलती रहती है। मानव सभ्यता का विकास भी सतत प्रयासों पर निर्भर करता है। आठ तार्किक लॉजिकल इसका तात्पर्य है कि अनुसंधान विचार के नियमों द्वारा निर्देशित है। अनुसंधान के क्षेत्र में आय इंडक्शन एवं निगमन डिडक्शन का बहुत महत्व, जिनका अनुसंधान के प्रकारों के अंतर्गत विस्तृत वर्णन किया गया है। अनुसंधान के प्रकार टाइप्स ऑफ रिसर्च। अनुसंधान आमतौर पर अंतर्विषय इंटरडिसिप्लिनरी है। अनुसंधान के विभिन्न प्रकारों के बीच काफी परस्पर व्यापकता ओवरलैपिंग है। परिणाम के आधार पर अनुसंधान का वर्गीकरण classification of research on the basis of output. परिणामों के आधार पर अनुसंधान दो प्रकार का होता है, मौलिक अनुसंधान एवं व्यावहारिक अनुसंधान। मौलिक या प्राथमिक अनुसंधान बेसिक रिसर्च। यह मूलतः ज्ञान के वर्तमान संग्रह में वृद्धि के लिए होता है। इससे सिद्धांतों और अवधारणाएं विकसित होती हैं। हो सकता है कि वर्तमान में इनका कोई उपयोग न हो। यह अकादमिक दृष्टिकोण से ज्यादा महत्वपूर्ण है। व्यावहारिक अनुसंधान अप्लाइड रिसर्च। एक व्यावहारिक अनुसंधान विशिष्ट एवं व्यावहारिक समस्याओं का समाधान करने के लिए किया जाता है। दो यह नीति निर्धारण, प्रशासन और किसी घटना को समझने के लिए उपयोग किया जा सकता है। तीन यह मुख्यतः मौलिक अनुसंधान के आधार पर ही किया जाता है। अब हम निम्नलिखित अभिलक्षणों की सहायता से दोनों के बीच में अंतर को स्पष्ट करते हैं। मौलिक या प्राथमिक अनुसंधान, व्यावहारिक अनुसंधान, ज्ञान में वृद्धि, समाधानोन्मुख, खोज या आविष्कार, प्रयुक्त, मुख्यतः शैक्षणिक, वास्तविक स्थितियों में लागू, विस्तृत, गहन, शोलेस, विकासात्मक शोध, development research. National science foundation के अनुसार प्राथमिक एवं हारी अलावा विकासात्मक शोध डेवलपमेंटल रिसर्च की बालकों के विकास से संबंधित शोध है। क्रियात्मक अनुसंधान और शिक्षा का क्षेत्र action research and education. NET परीक्षा में इस पर बहुत बार प्रश्न पूछा जा चुका है। इस पारिभाषिक शब्द का सबसे पहले उपयोग कुर्ट लेविन कर्ट लुइन ने 1940 में किया था। हलसे हेल्सी ने क्रियात्मक अनुसंधान की रोचक परिभाषा दी है। उसके अनुसार क्रियात्मक अनुसंधान वास्तविक संसार की कार्य पद्धति में हस्तक्षेप है और ऐसे हस्तक्षेप के क्या प्रभाव रहे, उनकी गहन समीक्षा है। क्रियात्मक अनुसंधान स्वयं के व्यवहार में एक व्यवस्थित जांच है।
क्रियात्मक अनुसंधान का एक अनुसंधान के रूप में तीन स्थितियों में उपयोग किया जा सकता है। एक, तत्काल समस्या इमीडिएट प्रॉब्लम के समाधान के लिए। दो, जिस समस्या का समाधान प्रगति में है उसकी चिंतनशील समीक्षा करना। तीन, समस्या का समाधान करने वाली प्रक्रियाओं में कैसे सुधार एवं संशोधन किया जा सकता है। क्रियात्मक प्रक्रिया की प्रक्रिया, प्रोसेस ऑफ एक्शन रिसर्च। हम अनुसंधान की चक्रीय प्रक्रिया एक बार निकट से देखते हैं। एक, नियोजन सोपान, प्लानिंग स्टेज। दो, क्रियान्वयन, शोध योजना का सोपान, एक्टिंग स्टेज। तीन, विकासोन्मुख सोपान कार्य योजना का विकास, डेवलपिंग स्टेज। चार, चिंतन चरण, रिफ्लेक्टिंग स्टेज। चित्र दो दशमलव एक क्रियाशीलता और चिंतन चक्र स्रोत एनसीईआरटी विज्ञान के अध्यापन निर्देशन से कार्य करता है। गुणात्मक शोध में आमतौर पर उपलब्ध हाइपोथेसिस का प्रयोग नहीं करते, यह विकल्प खुला रखते हैं। गुणात्मक शोध बहुत लचीला होता है। गुणात्मक शोध मात्रात्मकता के स्थान पर व्यक्तिगत अनुभवों के विश्लेषण पर जोर देता है। गुणात्मक शोध में शोध के निष्कर्ष में भाव एवं पक्ष को स्थान दिया जाता है। यह कारण का विश्लेषण और सत्यापन करता है। उदाहरण के लिए, यदि हमें शहरी या ग्रामीण क्षेत्रों में शिक्षण प्रभावशीलता के बारे में अध्ययन करना है, तो जो संबंधित तथ्य सामने आते हैं उन्हीं का प्रेक्षण, ऑब्जर्व और रिकॉर्डिंग करके वर्णनात्मक तथ्यों के रूप में शिक्षक प्रभावशीलता की गुणात्मक तथ्यों पर टिप्पणी की जाएगी। गुणात्मक अनुसंधान का उपयोग अक्सर नीति और कार्यक्रम मूल्यांकन अनुसंधान के लिए किया जाता है। विश्वसनीयता और वैधता को गुणात्मक अनुसंधान का एक मुख्य विषय माना गया है। गुणात्मक शोध में कुछ विशिष्ट दृष्टिकोणों एवं विधियों का उपयोग किया जाता है, जिनका वर्णन अग्रिम लिखित अनुच्छेदों में किया गया है। इनको गुणात्मक अनुसंधान के विभिन्न प्रकार भी कहा जा सकता है। ए समूह केंद्रित अनुसंधान, फोकस ग्रुप रिसर्च। इस विधि में शोधकर्ता एक साथ कुछ व्यक्तियों के समूह को किसी विषय वस्तु पर चर्चा करने के लिए एकत्रित करता है। समूह में सदस्य की संख्या कम रखी जाती है ताकि सदस्य स्वयं की अधिक स्वतंत्र तरीके से व्यक्त कर सकें। बी प्रत्यक्ष अवलोकन, डायरेक्ट ऑब्जर्वेशन। इसमें बाह्य पर्यवेक्षक के द्वारा प्रदत्त एकत्रित किया जाता है। सी गहन साक्षात्कार, इनडेप्थ इंटरव्यूज। उदास स्माइली। यह असंरचित होता है और इसमें यथासंभव तथ्यों की गहराई तक जाने का प्रयास रहता है। डी कथात्मक अनुसंधान, नैरेटिव रिसर्च। यह मुख्य साहित्य की समीक्षा करने में सही होता है तथा उसी का एक दृष्टिकोण माना जा सकता है। ई घटनाजन्य अनुसंधान, फेनोमेनोलॉजिकल रिसर्च। यह गुणात्मक अनुसंधान का ही एक रूप है जिसमें शोधकर्ता एक या अधिक व्यक्तियों के किसी घटना विशेष के बारे में उनके अनुभव को समझने का प्रयास करता है। हम यह भी कह सकते हैं कि घटनाजन्य अनुसंधान का उद्देश्य प्रतिभागियों के दृष्टिकोण से वर्तमान में स्थित किसी प्रक्रिया या घटना विशेष का उसकी स्वाभाविक तथा वास्तविक परिस्थितियों में अध्ययन करना है।
एक, नृजातीय या जातिवृत्त अनुसंधान, एथनोग्राफी जातिवृत्तात्मक अनुसंधान का मुख्य उद्देश्य भौतिक और सामाजिक पर्यावरण, जिसमें अध्ययन किए जाने वाले लोग रहते हैं, शिक्षण संस्थान में जाते हैं या कोई अन्य कार्य करते हैं, आदि का निर्धारण करना है। जातिवृत्तात्मक का मूल मानवशास्त्र एंथ्रोपोलॉजी में है। स्टडी। एक, व्यक्तिगत अध्ययन अनुसंधान, केस रिसर्च। यहाँ हम कई इकाइयों या न्यादर्शों का अध्ययन करने की अपेक्षा एक या कुछ एक का गहन अध्ययन करते हैं। ऐसी इकाई कुछ मायनों में अद्वितीय, यूनिक होती है। यह मुख्य मनोवैज्ञानिक विकार, सामाजिक शास्त्र, व्यापार क्षेत्र आदि में प्रदत्तों को एकत्रित करने की एक विधि है। यह इकाई एक व्यक्ति, परिवार, समूह या समुदाय हो सकता है। यह सामाजिक इकाई का एक समग्र रूप में परीक्षण करता है। इस अध्ययन का मुख्य उद्देश्य इकाई के जीवन चक्र को समझना होता है। इसमें प्रदत्त गुणात्मक होते हैं। अतः व्यक्ति अध्ययन के लिए इकाई का चयन सावधानीपूर्वक करना चाहिए। एच प्रदत्त आधारित सिद्धांत, ग्राउंडेड थ्योरी। यह एक गुणात्मक दृष्टिकोण है जिसमें शोधकर्ता द्वारा एकत्रित किए गए प्रदत्तों का विश्लेषण के आधार पर किसी सिद्धांत को विकसित किया जाता है। यद्यपि गुणात्मक शोध में सिद्धांत स्थापित करना बहुत चुनौतीपूर्ण कार्य है। इसमें आगमन उपागम का प्रयोग किया जाता है और जिनकी आधारभूमि के प्रदत्त होते हैं, जिनका शोधकर्ताओं द्वारा स्वाभाविक परिस्थितियों में संकलन तथा विश्लेषण कर सिद्धांत निर्माण का कार्य किया जाता है। इस विधि में प्रदत्तों के संकलन के लिए विभिन्न स्रोतों जैसे परिमाणात्मक प्रदत्त अभिलेखों का पुनर्वीक्षण, साक्षात्कार, प्रेक्षण तथा सर्वेक्षण का उपयोग किया जाता है। उपरोक्त वर्णित विधियों के अलावा पात्र अभिनय, रोल प्ले, सतत अनुकरण, सिमुलेशन और डायरी, डायरी मेथड भी गुणात्मक अनुसंधान के अंतर्गत आते हैं। तीन, मिश्रित अनुसंधान, मिक्स्ड रिसर्च। गुणात्मक अनुसंधान में अधिक सटीकता लाने और उनके बेहतर सत्यापन के लिए मात्रात्मक पद्धतियों का भी प्रयोग किया जा सकता है। 1970 के दशक तक वाक्यांश गुणात्मक अनुसंधान का उपयोग केवल मानवविज्ञान या समाजशास्त्र के एक विषय का उल्लेख करने के लिए होता था। 1970 और 1980 के बीच के दशक के दौरान गुणात्मक अनुसंधान का इस्तेमाल अन्य विषयों के लिए भी किया जाने लगा। 1980 और 1990 के बीच के दशक के अंत में मात्रात्मक पक्ष की ओर से आलोचनाओं की बाढ़ के बाद आंकड़ा विश्लेषण की विश्वसनीयता और अनिश्चित विधियों के संबंध में परिकल्पित समस्याओं से निपटने के लिए गुणात्मक अनुसंधान की नई पद्धतियां विकसित हुई। जांच के आधार पर अनुसंधान का वर्गीकरण। Classification of research on the basis of investigation. यह मुख्य रूप से अनुसंधान समस्या को किस प्रकार से हल किया जाना चाहिए के बारे में है। एक, संरचित दृष्टिकोण, स्ट्रक्चर्ड अप्रोच। यह मूलतः परिणात्मक अनुसंधान, क्वांटिटेटिव रिसर्च या निगमन विधि के जैसा ही है। दो, असंरचित दृष्टिकोण, अनस्ट्रक्चर्ड अप्रोच। सामाजिक विषय पर अनुसंधान में हमें लचीलापन रखना पड़ता है, इसलिए इसका गुणात्मक अनुसंधान तथा आगमन विधि से निकटतम संबंध है। त्रिभुजीकरण विधि, ट्रायंगुलेशन मेथड। सामाजिक शोध।
में एक से ज्यादा वास्तविकताएं होती है, जिसको हम वस्तुनिष्ठता का भी नाम दे सकते हैं, जो कि एक त्रुटि है। इस त्रुटि को दूर करने के लिए अनुसंधानकर्ता त्रिभुजीकरण दृष्टिकोण का उपयोग कर सकता है। इसमें एक से अधिक प्रदत्त स्रोतों, जांचकर्ताओं एवं विधियों का उपयोग किया जाता है। यह हमें सामाजिक घटना की पूर्ण जानकारी देता है। इसका प्रयोग मुख्यतः सामाजिक शोध में किया जाता है। उद्देश्यों के आधार पर अनुसंधान का वर्गीकरण classification of research on the basis of objectives. अनुसंधान के उद्देश्यों को निर्धारित करना इसलिए आवश्यक हो जाता है ताकि यह अनुसंधान प्रक्रिया के दौरान यह स्पष्टता रहे कि हम सही मार्ग पर अग्रसर हैं। अनुसंधान के विभिन्न उद्देश्य हो सकते हैं, जैसे किसी घटना का वर्णन करना, घटना के पीछे कारणों को जानना या फिर कारकों के परस्पर संबंध को जानना आदि। उद्देश्यों के आधार पर अनुसंधान को मुख्य रूप से पांच श्रेणियों में विभाजित किया गया है। वर्णनात्मक अनुसंधान डिस्क्रिप्टिव रिसर्च। सह एक, जैसे कि नाम से पता चलता है, इस प्रकार का अनुसंधान स्थिति का वर्णन करता है। यह क्या क्या था जैसे प्रश्नों का उत्तर देने का प्रयास करता है। यह रिपोर्टिंग करने जैसा है। इसमें मुख्यतः सर्वेक्षण पत्ती सर्वे अप्रोच का उपयोग होता है। इस प्रकार के शीघ्र में शोधकर्ता का चरों पर कोई नियंत्रण नहीं होता। इसमें जांच परिस्थितियों या बिना ही एकत्रित की जाती है। इसमें किसी भी चर के साथ मैनिपुलेशन नहीं किया जाता। कई बार इसका कोरिलेशनल या अवलोकन ऑब्जर्वेशन रूप में भी उल्लेख किया जाता है। दो, इस अनुसंधान में सर्वेक्षण और पर्याप्त व्याख्या के साथ तथ्यों की खोज को सम्मिलित किया जाता है। उदाहरण के वर्णनात्मक शोध यह पता लगाने का प्रयास कर सकता है किसी विद्यालय, जिले, राज्य या प्रांत में शिक्षा का स्तर के है। घटनोत्तर अनुसंधान, ऐतिहासिक अनुसंधान और विश्लेषणात्मक अनुसंधान भी इसी अनुसंधान के विभिन्न प्रारूप कहे जा सकते हैं। घटनोत्तर अनुसंधान एक्सपोस्ट फैक्टो रिसर्च। एक, यह सामाजिक विज्ञान और व्यावसायिक संगठनों में प्रयोग की जाता है। दो, यह अनुसंधान किसी घटना के संदर्भ में आयोजित किया जाता है। तीन, यह मूल रूप से घटना के स्वतंत्र चर नॉन मैनिपुलेटेबल संबंधित है। ऐतिहासिक अनुसंधान हिस्टोरिकल रिसर्च। इस अनुसंधान में अनुसंधानकर्ताओं से यह अपेक्षा की जाती है कि वर्तमान हालातों के परिप्रेक्ष्य में भूतकालीन तथा वर्तमान घटनाओं की चर्चा करें। इससे लोगों को अतीत का विश्लेषण कर आज की समस्याओं, चुनौतियों का संभावित उत्तर प्रदान करने में सहायता मिलती है। फलस्वरूप ऐतिहासिक अनुसंधानों में किए जाने वाले अध्ययन हमें हमारे ऐसे प्रश्नों उत्तर ढूंढने में सम्मिलित करते हैं, जैसे हम कहाँ से आए हैं, हम पहले कथे, अब क्या हो गए हैं आदि। एक, यह वर्णनात्मक अनुसंधान का एक अन्य पहलू है और यह काफी हद तक कार्योत्तर अनुसंधान के समान है। दो, यह सामान्यतः किसी विषय के ऐतिहासिक पहलू पर ध्यान केंद्रित करता है। विश्लेषणात्मक अनुसंधान एनालिटिकल रिसर्च। एक, इसमें शोधकर्ता पहले से ही उपलब्ध तथ्यों एवं जानकारी उपयोग करता है। दो, यह सामग्री का आलोचनात्मक मूल्यांकन करने का प्रयास करता है। सहसंबंध अनुसंधान कोरिलेशनल रिसर्च।
एक, इसमें एक स्थिति के दो पहलुओं के संबंध एवं परस्पर निर्भरता का पता चलता है। दो या दो से अधिक पर एक है, लेकिन इसका अर्थ यह नहीं कि एक दूसरे के लिए है। दो, इस अनुसंधान के द्वारा एक निश्चित परिस्थिति की पहचान की जा सकती है। व्याख्यात्मक अनुसंधान एक्सप्लेनेटरी रिसर्च। व्याख्यात्मक अनुसंधान में एक स्थिति या घटना के दो पहलुओं के बीच किस और क्यों जैसे सवालों का जवाब देने की चेष्टा की जाती है। उदाहरण के लिए, एक, रट्टा लगाने के फलस्वरूप परीक्षा से संबंधित तनाव क्यों होता है? दो, तनाव की वजह से हृदय रोग की उत्पत्ति कैसे होती है? अनुसंधानमूलक या समन्वेषी अनुसंधान एक्सप्लोरेटरी रिसर्च। एक, यह आमतौर पर एक शोध के प्रारंभ में किया जाता है। इसको मुख्य अनुसंधान का लघुरूप भी कहा जा सकता है। छोटे पैमाने पर अध्ययन से शोध की व्यवहार्यता वायबिलिटी का पता चल जाता है कि यह विस्तृत जांच पूरा करने के योग्य है या नहीं। दो, यह एक स्थिति या घटना के दो या अधिक पहलुओं के बीच के संबंध स्पष्ट करने का प्रयास करता है। तीन, अनुसंधानमूलक अनुसंधान का मुख्य उद्देश्य पृष्ठभूमि बैकग्राउंड की जानकारी प्राप्त करना, तथ्यों को परिभाषित करना, समस्याओं को स्पष्ट करना, उपकल्पना विकसित करना, अनुसंधान की प्राथमिकताओं एवं उद्देश्यों की स्थापना करना होता है। चार, यह मुख्य अनुपूर्वक या गौण सेकेंडरी आंकड़ों, अनुभव सर्वेक्षण एक्सपीरियंशियल सर्वे, प्रकरण अध्ययन, साक्षात्कार इंटरव्यू और प्रक्षेपी प्रोजेक्टिव तथा डेल्फी डेल्फी तकनीकों का उपयोग करता है। प्रायोगिक अनुसंधान एक्सपेरिमेंटल रिसर्च। यह अनुसंधान कारण और प्रभाव संबंधों को उजागर करता है। एक घटना दूसरी घटना को अंजाम दे सकती है। उदाहरण के लिए, धूम्रपान की वजह से फेफड़ों का कैंसर होता है। यह एक निश्चित कारण और प्रभाव के संबंध को दर्शाता है। रिफ्लेक्टिविटी रिफ्लेक्सिविटी शब्द का प्रयोग कारक और प्रभाव के बीच चक्रीय संबंध सर्कुलर रिलेशनशिप को दर्शाने के लिए लिए किया जाता है। उदाहरण के लिए, गरीबी का मुख्य कारण बेरोजगारी है तथा बेरोजगारी का मुख्य कारण गरीबी है। अवधारणा के आधार पर अनुसंधान का वर्गीकरण classification of research on the basis of concept. अवधारणा को किसी वस्तु या विषय के बारे में सामान्य विचार के रूप में परिभाषित किया गया है। इसके आधार पर अनुसंधान को दो प्रकारों में विभाजित किया गया है। वैचारिक अनुसंधान कंसेप्चुअल रिसर्च। वैचारिक अनुसंधान आमतौर पर दार्शनिकों और विचारकों द्वारा नई अवधारणाओं को विकसित करने एवं उनकी व्याख्या करने के लिए प्रयोग किया जाता है। यह अमूर्त विचारों और सिद्धांतों से संबंधित है। अनुभवसिद्ध अनुसंधान एम्पिरिकल रिसर्च। अनुभवसिद्ध अनुसंधान अनुभव तथा अवलोकन पर निर्भर करता है। इस अनुसंधान में शोधकर्ता परिकल्पना तैयार करते हैं और अपनी परिकल्पनाओं को सत्य और असत्य सिद्ध करने के लिए प्रदत्त एकत्रित करते हैं। शोधकर्ता का तथ्यों पर नियंत्रण होता है। अनुसंधान प्रक्रिया के मुख्य सोपान main steps in research process. NET परीक्षा में एक या दो प्रश्न अनुसंधान प्रक्रिया के सोपानों से संबंधित पूछे जाते हैं। परीक्षार्थियों से अपेक्षा की जाती है कि इनके क्रम पर विशेष ध्यान दें। मुख्य तौर पर अनुसंधान की प्रक्रिया में निम्नलिखित तीन मानदंड अपनाए जाते हैं। एक, अनुसंधान का नियोजन कुछ दृष्टिकोणों को ध्यान में रखकर किया जाता है और इनके संकलन के आधार पर ही शोध की रूपरेखा तैयार की जाती है। यह दृष्टिकोण गुणात्मक या मात्रात्मक या इन दोनों का सम्मिश्रण हो सकता है। यह मुख्य अध्ययन के विषय पर निर्भर करता है।
दो, अनुसंधान में चिन्हित समस्याओं या यूँ कहें कि प्रश्नों के उत्तर ढूँढने के लिए निर्णीत चरणों डिसाइडेड स्टेप्स के तार्किक क्रम को अनुसंधान क्रियाविधि रिसर्च मेथडोलॉजी कहा जाता है। इसमें कई प्रक्रियाओं, विधियों और तकनीकों का उपयोग किया जाता है। तीन, यह यथासंभव निष्पक्ष और वस्तुनिष्ठ होनी चाहिए। क्रेसवेल द्वारा दी गई परिभाषा के अनुसार अनुसंधान में तीन आधारभूत चरणों को समावेशित किया जाता है। एक, समस्या को चिन्हित करना, आइडेंटिफिकेशन ऑफ प्रॉब्लम। दो, समस्या से संबंधित प्रश्नों के उत्तर ढूँढने के लिए प्रदत्त एकत्रित करना, collecting data to answer the questions. तीन, प्रश्न का उत्तर ढूंढना, finding solution to the problem. जब हम प्रदत्त इकट्ठा करते हैं तो उन पर कुछ सांख्यिकीय या गणितीय गणना की जाती है, जिसको विश्लेषण कहा जाता है। हम प्रश्नों में कुछ पैटर्न स्थापित करना चाहते हैं, जिसके आधार पर किसी सिद्धांत का सूत्रीकरण या निष्कर्ष पर पहुँचा जा सकता है। कौन सी विधि प्रयुक्त करनी है, गुणात्मक या परिणात्मक, यह प्रश्न की प्रकृति पर निर्भर करता है कि शोध विषय सामाजिक विज्ञान से संबंधित है या फिर प्राकृतिक विज्ञान से। सोपान एक, स्टेप एक, अनुसंधान समस्या का सूत्रीकरण, फॉर्मुलेशन ऑफ रिसर्च प्रॉब्लम। वैज्ञानिक विधि के प्रयोग का यह पहला चरण है। इस विधि का प्रयोग तथ्यों की खोज और समस्याओं के समाधान हेतु किया जाता है। पहले शोध समस्या या प्रश्न की प्रकृति जान लें, तभी उसके समाधान के बारे में सोचा जा सकता है। अनुसंधान समस्या के सूत्रीकरण में प्रयुक्त सोपान। एक, अनुसंधान के व्यापक क्षेत्र की पहचान करना, identifying a broad area of research interest. दो, व्यापक क्षेत्रों को उपक्षेत्रों में विभाजित करना, dividing broad areas into sub areas. तीन, अभिरुचि के क्षेत्रों का चयन करना, selecting an area of interest. चार, अनुसंधान में प्रश्न या समस्या चिन्हित करना, आइडेंटिफाइंग क्वेश्चंस। पांच, व्यापक उद्देश्यों का निरूपण करना, फॉर्मुलेशन ऑफ ब्रॉड ऑब्जेक्टिव्स। छह, उद्देश्यों का आकलन और समीक्षा करना, असेसिंग एंड रिव्यूइंग ऑब्जेक्टिव्स। मुख्य उद्देश्य और उपोद्देश्यों का वर्णन आगे किया गया है। अनुसंधान समस्या का चयन करते समय ध्यान रखने योग्य बातें। एक, अनुसंधानकर्ता का सरोकार एवं रुचि, रिसर्चर्स कंसर्न एंड इंटरेस्ट। सामान्यतः अनुसंधान में संसाधनों का बहुत उपयोग होता है। शोध में कई अप्रत्याशित समस्याएँ उत्पन्न होती है, इसलिए वांछित प्रेरणा स्तर, डिजायर्ड मोटिवेशनल लेवल को बनाए रखने के लिए शोधार्थी, रिसर्चर की शोध परियोजना में रुचि होना आवश्यक है। दो, प्रबंधनीय परिमाण, मैनेजेबल मैग्नीट्यूड। शोध अध्ययन का नियोजन यथासंभव उपलब्ध समय और संसाधनों के अनुरूप ही किया जाना चाहिए, इसलिए इसमें स्पष्टता का घटन होना चाहिए। तीन, अवधारणा का मापन, कंसेप्ट मेजरमेंट। अवधारणाओं के संकेतक, सूचक, मापन विधि आदि पूर्ण रूप स्पष्ट होने चाहिए। चार, विशेषज्ञता का स्तर, लेवल ऑफ एक्सपर्टीज। उदास स्माइली अनुसंधान में शोध कार्य के लिए कौशल के पर्याप्त स्तर की आवश्यकता होती है। पांच, प्रासंगिकता, रेलेवेंस। यह भी एक वस्तुनिष्ठ शब्द है, लेकिन शोधकर्ता और उसके गाइड के लिए यह ध्यान रखने योग्य बात है। छह, प्रदत्तों की उपलब्धता, अवेलेबिलिटी ऑफ डेटा। शोधाध्ययन के विषय को अंतिम रूप देने से पहले उससे संबंधित प्रदत्तों की उपलब्धता सुनिश्चित की जानी चाहिए।
सात, नैतिक मुद्दे, एथिकल इश्यूज। उदास स्माइली अनुसंधान समस्या के निरूपण से पहले नैतिक मुद्दों और उनके निदान सोच का रखना चाहिए। साहित्य का प्रारंभिक अवलोकन, प्रीलिमिनरी लिटरेचर रिव्यू। साहित्य की समीक्षा संपूर्ण अनुसंधान प्रक्रिया का एक अभिन्न हिस्सा है। किसी भी शैक्षिक अनुसंधान पर कार्य करने से पूर्व शोधार्थी के लिए यह आवश्यक है कि वह पहले अपने विषय से संबंधित साहित्य, पत्रिकाओं तथा सूचनाओं का करे। प्रत्येक परिचालन चरण, ऑपरेशनल एक स्टेप में महत्वपूर्ण योगदान देती है। इस सोपान के माध्यम से शोधकर्ता स्वयं को संभावी शोध विषय के विभिन्न पहलुओं से परिचित करवा पाता है। साहित्य की समीक्षा के मुख्य उद्देश्य इस प्रकार है। एक, यह समीक्षा अनुसंधान समस्या का समाधान करने के लिए शोधकर्ता के ज्ञान को बढ़ाती है। दो, इसके द्वारा अनुसंधानक समस्या पर सुचारू रूप से ध्यान केंद्रित कर पाता है, उसमें अधिक स्पष्टता आती है। अनु की प्रामाणिकता में सुधार लाने में भी सहायता मिलती है। तीन, यह अनुसंधान लाने में महायक होता है। महत्वपूर्ण वेरिएबल्स को खोज पाना संभव हो जाता है। अनुसंधान के निष्कर्षों की पृष्ठभूमि तैयार करता है। इससे हमें यह भी पता चलता है कि वर्तमान ज्ञान संग्रह में अनुसंधान की जैसे कितनी वृद्धि हुई है। इस प्रक्रिया में मुख्य तीन चरण, एक, मौजूदा साहित्य की खोज, दो एवं तीन, मैदानिक दृष्टिकोण विकसित करना सम्मिलित है। साहित्य के अवलोकन के मुख्य स्रोत पुस्तकें और पत्रिकाएं होती है। पत्रिकाओं में यह संभावना विशेष रूप से रहती है कि पूर्व अनुसंधान के निष्कर्षों और उनके प्रकाशन में दो या तीन वर्ष का अंतराल रह जाए। आजकल शोधार्थी इंटरनेट पर भी काफी निर्भर करते हैं, लेकिन इस बात का अवश्य ध्यान रखना चाहिए कि उनका उद्गम प्रमाणित हो। शोध के अंत में साहित्य अवलोकन के स्रोतों को संदर्भ ग्रंथ सूची, बिब्लियोग्राफी में सूचीबद्ध किया जाता है। उद्देश्यों का निरूपण, फॉर्मुलेशन ऑफ ऑब्जेक्टिव्स। उद्देश्य से लक्ष्य होते हैं जिन्हें आप अपने अध्ययन से प्राप्त करते हैं। वे पाठक को इस बात से सूचित करते हैं कि शोधकर्ता शोध कार्य के माध्यम से क्या सिद्ध करना चाहता है। उद्देश्यों के शब्द बहुत ही सटीक और विशिष्ट होने चाहिए। उद्देश्य दो शीर्षकों के अंतर्गत लिखा जा सकता है। एक, मुख्य उद्देश्य। दो, उपोद्देश्य। एक, मुख्य उद्देश्य, मेन ऑब्जेक्टिव। मुख्य उद्देश्य को हम शोध अध्ययन का मूल तत्व भी कह सकते हैं। इससे शोध को दिशा बोध मिलता है। इनसे चरों, वेरिएबल्स के संभावी परस्पर संबंधों, जिनको शोधकर्ता स्थापित करना चाहता है, के बारे में जानकारी मिलती है। दो, उपोद्देश्य, सब ऑब्जेक्टिव्स। उपोद्देश्य विषय के वह विशेष पहलू हैं जिनकी आप अपने अध्ययन की मुख्य रूपरेखा में जांच करना चाहते हैं। ए, उद्देश्यों को संख्यानुसार सूचीबद्ध किया जाना चाहिए। बी, उद्देश्यों के शब्द स्पष्ट, पूर्ण एवं विशिष्ट होने चाहिए। सी, प्रत्येक उद्देश्य में अध्ययन के केवल एक ही पहलू को शामिल करना चाहिए। डी, उद्देश्यों को लिखते समय कार्योन्मुख शब्दों एवं क्रियाओं का प्रयोग करना चाहिए। उद्देश्य मुख्य शब्दों के साथ शुरू होने चाहिए, जैसे निर्धारण करना, यह पता लगाना, यह मापना, यह स्पष्ट करना आदि आदि। मुख्य उद्देश्य एवं उपोद्देश्य का उदाहरण।
मुख्य उद्देश्य आधुनिक शिक्षण तकनीकों के उपयोग और छात्र प्रदर्शन स्टूडेंट परफॉर्मेंस के बीच संबंध का पता लगाना। उपोद्देश्य एक, आधुनिक शिक्षण तकनीकों के उपयोग और छात्र प्रदर्शन के बीच संबंध के विस्तार की सीमा का पता लगाना। दो, सरकारी और निजी स्कूलों में आधुनिक शिक्षण तकनीकों के उपयोग की तुलना करना। तीन, आधुनिक शिक्षण के प्रभाव और छात्रों के प्रेरणा स्तर को जानने का अध्ययन करना आदि। अवधारणाएँ एवं चर कॉन्सेप्ट्स एंड वेरिएबल्स। संप्रत्यय या अवधारणा मूलतः प्रेक्षण और अनुभव के आधार पर किसी व्यक्ति, वस्तु, घटना और विचार के प्रति सामान्यीकृत धारणा या विचार है। किसी भी व्यवस्थित एवं वैज्ञानिक अनुसंधान में सिद्धांत की स्थापना हेतु कुछ विशिष्ट अवधारणाओं का उपयोग करना आवश्यक होता है। अगर इनका भौतिक अस्तित्व न हो तो इनको मानस रचनाकृति कंस्ट्रक्ट भी कहा जा सकता है। उदाहरण के लिए बुद्धि या निष्कपटता मानस रचनाकृति है जिसका हमें अपने शोध में उपयोग करना है। इसका प्रत्यक्ष मापन संभव नहीं, हम उस व्यवहार या उसके घटकों का प्रेक्षण या मापन करते हैं जो कि वृद्धि या निष्कपटता ऑनेस्टी का प्रतिनिधित्व करता है। मानस रचनाकृति अपने आप में विविध संप्रत्ययों का सम्मिश्रण हो सकता है जिनके अनुसार उस काल्पनिक रचनाकृति को स्वयं का आकार, अर्थ तथा कार्यक्षेत्र प्राप्त होता है। चरों के प्रकार, टाइप्स ऑफ वेरिएबल्स। एक, निराश्रित या स्वतंत्र चर, इंडिपेंडेंट वेरिएबल। फोर स्वतंत्र चर वह चर होता है जिस पर प्रयोगकर्ता का नियंत्रण होता है, जिसमें वह जैसा चाहे परिवर्तन कर सकता है। स्वतंत्र चर को उद्दीपन चर, स्टिम्युलस वेरिएबल भी कहा जाता है। दो, आश्रित या परतंत्र चर, डिपेंडेंट वेरिएबल डीवी। आश्रित चर वह चर होता है जिसका अध्ययन तथा मापन किया जाता है। आश्रित घर पूर्ण रूप से स्वतंत्र चर पर निर्भर करते हैं। इन पर प्रयोगकर्ता का कोई नियंत्रण नहीं होता है। पहला उदाहरण, यदि कोई इस सिद्धांत का परीक्षण करने के लिए प्रयोग करता है कि विटामिन किसी व्यक्ति की आयु संभाव्यता का विस्तार कर सकता है, तो एक, इस प्रयोग में विटामिन की मात्रा स्वतंत्र है। इसकी कितनी मात्रा का प्रयोग किया जाना है यह किसी वैज्ञानिक विधि द्वारा नियंत्रित किया जाता है। दो, इस प्रयोग में जीवन अवधि को हम आश्रित चर अथवा स्वतंत्र चर द्वारा प्रभावित चर कहेंगे। दूसरा उदाहरण, परीक्षा में प्राप्त अंक परिश्रम एवं बौद्धिक स्तर पर निर्भर करते हैं। आश्रित चर परीक्षा में अंक शून्य से एक सौ तक मापा गया, निराश्रित चर परिश्रम घंटों में मापा गया एवं बौद्धिक स्तर एक क्यू। इसके अलावा इस प्रकार अनुसंधान में हस्तक्षेप चर और बाह्य चर भी हो सकते हैं। तीन, हस्तक्षेप चर इंटरवीनिंग वेरिएबल, इन्हें मध्यस्थ चर के रूप में भी जाना जाता है। ये स्वतंत्र एवं आश्रित घर के बीच संबंध स्थापित करते हैं और इसमें एक चर दूसरे नर को प्रभावित करता है। ये चर अनुसंधान प्रक्रिया को भी समझने में सहायक होते हैं। चार, बाह्य चर एक्सट्रेनियस वेरिएबल। वास्तविक जीवन की परिस्थितियों में ऐसे कई कारक या घर हो सकते हैं जो कि परिणाम को प्रभावित करते हैं। वे चर वास्तव में परिणामों की व्याख्या करने में स्वतंत्र चर के साथ प्रतिस्पर्धा करते हैं। शोधकर्ता की इन चरों का अध्ययन करने की वास्तविक या विशेष रुचि नहीं होती है। अध्ययन अभिकल्प स्टडी डिजाइन के आधार पर चरों के प्रकार। अध्ययन अभिकल्प जिसका वर्णन आगे किया गया है के आधार पर चर दो प्रकार के हो सकते हैं।
एक सक्रिय चर एक्टिव वेरिएबल जिनमें हेरफेर या कार्य सामन किया जा सकता है या फिर यह कह सकते हैं कि जिनको नियंत्रित किया जा सकता है, जैसे कि तापमान, दवाई की मात्रा आदि। दो विशेषता घर एट्रीब्यूट वेरिएबल लिंग, आयु आदि की बदला नहीं जा सकता है या नियंत्रित नहीं किया जा सकता है। मापन की इकाई, मापन की इकाई के आधार पर वर मुख्य रूप से दो प्रकार के होते हैं। एक श्रेणीगत चर कैटेगोरिकल वेरिएबल्स। दो निरंतर चर कंटिन्यूअस वेरिएबल्स। श्रेणीगत चरों को नामिक नॉमिनल या क्रमसूचक डी स्केल पर मापा जाता है। श्रेणीगत चरों को निम्नलिखित वर्गों में किया जा सकता है। एक सतत या स्थिर चर कांस्टेंट वेरिएबल जिनका के एक ही मान हो। उदाहरण के लिए फूल और पेड़ आदि। दो द्विगोस्ती चर डाइकोटोमस वेरिएबल्स ऐसे चरों में की दो श्रेणियां होती हैं, जैसे कि नर और मादा, अमीर और आदि। तीन बहुगोस्ती चर पॉलीटोमस वेरिएबल्स उदा स्माइली इसमें दो से श्रेणियां होती हैं, जैसे कि औसत से कम, औसत, औसत से आदि। निरंतर परिवर्तनीय चर कंटिन्यूअस वेरिएबल्स। एक निरंतर चर एक ऐसा चर है जो कि कोई भी संभावित मान धारण कर सकता है, अर्थात मानों की अनंत संख्या है। उदाहरण के लिए मनुष्य के लंबाई, भार आदि। जनवरी 2017 की नेट परीक्षा में इस पर आधारित प्रातः पूछा गया था। एक निरंतर चर एक असतत चर डिस्क्रीट वेरिएबल के विपरीत होता है। असतत चर केवल विशिष्ट मान हो ले सकता है। संभावित रूप से उन मानों की अनंत संख्या हो सकती है, लेकिन प्रत्येक अलग है और बीच में कोई और दशमलव मान नहीं आएगा। असतत चर संख्यात्मक हो सकता है, जैसे कुर्सियों की संख्या, लेकिन यह इस प्रकार से भी हो सकता है, जैसे कि पुरुष या महिला एवं अच्छा या बुरा। चरों का मापन मेजरिंग वेरिएबल्स। अनुसंधान के अध्ययन के लिए घरों का मापन करना आवश्यक होता है। स्टीवन के अनुसार इनकी मात्रा को ज्ञात करने के लिए मापनी या पैमाने चार प्रकार की तो सकती है। एक सांकेतिक मापनी नॉमिनल स्केल इसे वर्गीकरण मापन भी कहा जाता है। चरों की उनकी विविधता के अनुसार सांकेतिक मापनी द्वारा एक, दो और तीन उपश्रेणियों में मापा जा सकता है। उदाहरण के लिए लिंग जेंडर को दो उपश्रेणियों में वर्गीकृत किया जा सकता है, पुरुष और महिला। दो क्रमसूचक मापनी ऑर्डिनल स्केल यह मुख्य रूप से उप को एक निश्चित क्रम में व्यवस्थित करता है। उदाहरण के लिए परीक्षा के अंकों को अलग अलग तरह से प्रस्तुत किया जा सकता है, जैसे संपूर्ण परिमाणात्मक रूप इन एब्सोल्यूट टर्म्स में अंकों में या फिर प्रतिशत के रूप में या फिर श्रेणी में। इसी तरह सामाजिक आर्थिक स्थिति को निम्न वर्ग, मध्यम वर्ग और वर्ग के रूप में किया जाता है। वर्ग को आगे नी मध्यम, हिनवा मध्य मध्यम मध्य, मिडीज मिड्डी और इमाध्यम ग्लर रिडल सकता है। तीन अंतराल मापनी इंटरवल स्केल यह मापनी क्रमसूचक सपनों की होती है। इसके साथ साथ यह माप की इकाई का उपयोग भी करता है। उदाहरण के लिए सेल्सियस पैमाना शून्य डिग्री से लेकर सी डिग्री सेल्सियस तक होना है। चार अनुपात मापनी रेशियो स्केल यह पैमाना परिमाणात्मक जानकारी एकत्रित करने के लिए उपयोग किया जाता है। यह सांकेतिक क्रमसूचक एवं अंतराल मापनी के गुणों का सम्मिश्रण है। इसका एक निश्चित प्रारंभिक बिंदु होता है। अनुपात मापनी में अंक या बिंदु समान दूरी पर होते हैं और इसका शून्य बिंदु अर्थपूर्ण होता है। व्यवहार आधारित मापनी एटीट्यूडिनल स्केल।
यदि आप शिक्षक के प्रति छात्रों के व्यवहार का पता लगाना चाहते हैं तो की रूपरेखा विस्तृत प्रश्नावली ओपन एंडेड क्वेश्चनेयर, प्रश्नावली क्लोज एंडेड क्वेश्चनेयर या मिश्रित प्रश्नावली कंबाइंड क्वेश्चनेयर हो सकती है। अगर शोधकर्ता ने बंद प्रश्नावली प्रश्न गढ़े हैं तो प्रतिवादी की यह विकल्प दिए जा सकते हैं: दृढ़तापूर्वक सहमत, स्ट्रांगली अग्री, सहमत, अग्री, अनिर्णीत, अनडिसाइडेड, असहमत, डिसअग्री, दृढ़तापूर्वक असहमत, स्ट्रांगली डिसअग्री। इन मानक संकेतों की लिकर्ट स्केल में उदाहरण के रूप में भी लिया गया है। व्यवहार आधारित पैमाने के प्रकार, टाइप ऑफ एटीट्यूडनल स्केल, गुणात्मक अनुसंधान के क्षेत्र में व्यवहार आधारित मापनी बहुत महत्वपूर्ण है। व्यवहार आधारित मापनी के विभिन्न प्रकार निम्नलिखित हैं। एक, लिकर्ट मापनी, लाइकर्ट स्केल, इसे संचित दर निर्धारण मापनी, सम्मट रेटिंग स्केल भी कहा जाता है। यह इस धारणा पर आधारित है कि प्रत्येक कथन, स्टेटमेंट या वस्तु का समान महत्व या प्रभाव होता है, इसलिए उनकी मापनी पर भी मूल्य एक हो होना चाहिए। एक शिक्षक की गुणवत्ता में कई आयाम शामिल हो सकते हैं, जैसे ज्ञान के आधार, नॉलेज बेस, संचार कौशल, कम्युनिकेशन स्किल, शिक्षण सामग्री की प्रस्तुति, प्रेजेंटेशन ऑफ कंटेंट्स, संगठन शिक्षण सामग्री का संगठन आदि। प्रतिवादियों, रिस्पोंडेंट्स का विभिन्न पहलुओं के प्रति अलग अलग दृष्टिकोण हो सकता है। कुछ विवरण सकारात्मक, नकारात्मक या निष्पक्ष हो सकते हैं। कुछ उत्तरदाताओं का दूसरों की तुलना में अधिक सकारात्मक रवैया हो सकता है। यह संख्यात्मक मापनी भी हो सकती है। दो, थर्स्टन मापनी, थर्स्टोन स्केल, यह लिकर्ट मापनी जैसी ही है, लेकिन इस मापनी में अलग अलग विवरणों के प्रभाव या भार महत्व, वेट को निर्दिष्ट, असाइन किया जाता है, जैसे कि ज्ञान के आधार को एक दशमलव पाँच का भार महत्व दिया जा सकता है, शिक्षण सामग्री की प्रस्तुति को दो का, इत्यादि। तीन, गुत्तमान मापनी, गटमन स्केल, यह मुख्य रूप से अनुपात मापनी पर आधारित है। इसे विकसित करना काफी कठिन कार्य है। कारक विश्लेषण, फैक्टर एनालिसिस। कई बार शोधार्थी बहुत ज्यादा कारक या चर शोध के लिए उपयोग में लाना चाहता है, लेकिन इससे शोध प्रक्रिया में जानकारी इकट्ठा करने, गणना आदि में समस्या आ सकती है। जैसे कि मान लीजिए कि हस्तलेखन और चित्रकारी में आपस में सकारात्मक सहसंबंध है, तो शोधकर्ता इनमें से एक ही को उपयोग में लाए। इसको कारक विश्लेषण कहा जाता है। उपकल्पना का सूत्रीकरण करना, फॉर्मुलेटिंग हाइपोथेसिस। मनुष्य स्वाभाविक रूप से जिज्ञासु है। जब हम किसी घटना या तथ्यों का अवलोकन करते हैं तो मन में स्वाभाविक रूप से प्रश्न उठता है कि ऐसा क्यों हुआ या ऐसा ही क्यों हुआ, कुछ और क्यों नहीं। जिस घटना या वस्तु का यह अवलोकन करता है उसके बारे में व्याख्या, निरूपण या स्पष्टीकरण चाहता है, जिसमें ज्ञात तथ्य सहायता करते हैं, परंतु कुछ अवलोकनों का तथ्यों के अभाव में निरूपण नहीं किया जा सकता। ऐसी स्थिति में कुछ सिद्धांत या प्रतिमान स्थापित किए जाते हैं ताकि अप्रत्यक्ष तथ्यों का उपयोग प्रत्यक्ष को समझने में किया जा सके। तब यह अनुसंधान बन जाता है। अप्रत्यक्ष तथ्यों के बारे में शिक्षित अनुमान को उपकल्पना, परिकल्पना या अभिकल्पना, हाइपोथेसिस कहा जाता है। फिर प्रदत्त के आधार पर उस शिक्षित अनुमान या समाधान को स्वीकार या अस्वीकार किया जाता है। इससे हमें समाधान की पृष्ठभूमि मिल जाती है। कुछ सामाजिक शोधों में परिकल्पना नहीं भी की जाती या वह काफी देर के बाद प्रस्तावित किया जाता है।
सरल भाषा में कहा जाए तो एक शोधकर्ता की समस्या के समाधान का पूर्ण ज्ञान नहीं होता, अगर ज्ञान हो तो फिर शोध की आवश्यकता ही नहीं। यह उसके समस्या के बारे में एक शिक्षित अनुमान, एजुकेटेड गेस लगाना चाहता है, जिसको उपकल्पना कहा जाता है। वैज्ञानिक दृष्टिकोण से उपकल्पना दो या दो से अधिक चरों के बीच के परीक्षण योग्य टेस्टेबल समाधान को कहते हैं। परीक्षण योग्य का अर्थ यह है कि उपकल्पना में दरों के बीच संबंधों को दर्शाता हुआ कथन सत्य है या असत्य। इससे शोध को एक दिशा मिलती है। उपरोक्त चर्चा से परिकल्पना की निम्न विशेषताएँ सामने आती हैं। एक डॉट यह एक अस्थायी कथने टेंटेटिव प्रपोजिशन है। दो यह दरों के बीच तार्किक संबंधों को स्थापित करने का प्रयास है। तीन इस सोपान तक हम इसकी वैधता से अनभिज्ञ होते हैं। चार यह यथासंभव सरल होना चाहिए। पांच इसका सामान्यीकरण जनरलाइजेशन संभव हो। उपकल्पना के मुख्य कार्य मेन फंक्शंस ऑफ हाइपोथेसिस। उपकल्पना का संबंध जनसंख्या या समष्टि की एक या एक से अधिक विशेषताओं से रहता है। हालाँकि किसी शोध के लिए उपकल्पना तैयार करना महत्वपूर्ण है, लेकिन यह पूर्ण रूप से आवश्यक नहीं है। संपूर्णता वैध अनुसंधान किसी उपकल्पना को तैयार किए बिना भी आयोजित किया जा सकता है। सामान्य रूप में उपकल्पना का सूत्रीकरण निम्नलिखित कार्य करता। एक यह शोध अध्ययन में स्पष्टता एवं विशिष्टता लाते हैं तथा उस पर ध्यान केंद्रित करते हैं। दो यह न्यादर्श अभिकल्प सैंपल डिजाइन तैयार करने में सहायता करता है। तीन यह अध्ययन को अधिक वस्तुनिष्ठ बनाते हैं। चार इससे सिद्धांत विकसित करने में सहायता मिलती है। उपकल्पना के प्रकार टाइप्स ऑफ हाइपोथेसिस। एक वर्णनात्मक उपकल्पना डिस्क्रिप्टिव हाइपोथेसिस। यह उपकल्पना विशेषताओं का वर्णन करने के लिए तैयार की जाती है। उदाहरण के लिए भारत के शहरी क्षेत्रों में बेरोजगारी की वर्तमान दर दस परसेंट है। दो सापेक्ष या संबंधपरक उपकल्पना रिलेशनल हाइपोथेसिस। यह दो चरों के बीच के संबंध को दर्शाती है। उदाहरण के लिए शहरी क्षेत्रों में रहने वाले माता-पिता अपने बच्चों की शिक्षा पर अधिक धन खर्च करते हैं। तीन व्याख्यात्मक उपकल्पना एक्सप्लेनेटरी हाइपोथेसिस। इसमें दो चरों के बीच कारण और प्रभाव के संबंध की व्याख्या की जाती है। उदाहरण के लिए जब चेतन में वृद्धि होती है तो खाद्य वस्तुओं पर व्यय में भी वृद्धि होती है। शून्य या रिक्त और वैकल्पिक उपकल्पनों की अवधारणा नल एंड अल्टरनेटिव हाइपोथेसिस। इस अवधारणा का प्रतिपादन professor R A Fisher professor R A Fisher में वैज्ञानिक जांच पड़ताल के द्वारा उपकल्पना या परिकल्पना के परीक्षण के लिए किया था। शून्य उपकल्पना का सूत्रीकरण अनुसंधान प्रक्रिया का महत्वपूर्ण सोपान है। इस प्रकार की उपकल्पना में हम यह मानकर चलते हैं कि चरों में जिनके संबंधों का अध्ययन किया जा रहा उनके बीच कोई संबंध नहीं है। दूसरे शब्दों में कहें तो शून्य संबंध है। उपकल्पना का कथन प्रचलित ज्ञान के विरुद्ध भी हो सकता है।
इसको स्पष्ट करने के लिए हम एक उदाहरण लेते हैं। ये धारणा आम प्रचलित है कि कोचिंग से विद्यार्थियों के प्रदर्शन में सुधार या अंतर आता है, लेकिन जब हम शून्य उपकल्पना को वर्णित करते हैं तो मानेंगे कि कोचिंग से पूर्व और कोचिंग के बाद विद्यार्थियों के प्रदर्शन में परिवर्तन नहीं आता, शून्य परिवर्तन। तभी इसको हम शून्य उपक कहते हैं। फिर हम इस कथन को प्रदत्तों से प्राप्त जानकारी या साक्ष्य आधार पर चुनौती देना चाहते हैं, लेकिन शोध एक विज्ञान है और साक्ष्यों के आधार पर ही निर्णय लेता है। साक्ष्य जुटाने के लिए हम के प्रदर्शन के पूर्व और बाद वाले प्रदर्शन के बारे में प्रदत्त डेटा एकत्रित करते हैं। यह उपकल्पना के कथन को स्वीकार, एक्सेप्ट या अस्वीकार, रिजेक्ट कर सकता है और हम एक निष्कर्ष पर पहुंच जाते हैं। यदि शून्य उपकल्पना को अस्वीकार किया जाता है तो वैकल्पिक उपकल्पना, अल्टरनेटिव हाइपोथेसिस को स्वीकार किया जाता है। एक दूसरा उदाहरण भी लिया जा सकता है। मान लीजिए एक शिक्षक के रूप में आपकी यह धारणा है कि ग्रामीण और शहरी क्षेत्रों में छात्रों के बीच में कक्षा प्रदर्शन, क्लास परफॉर्मेंस में काफी अंतर है, लेकिन शून्य उपकल्पना में हम यह मानेंगे कि ग्रामीण और शहरी छात्र के कक्षा प्रदर्शन में कोई अंतर नहीं है, तो हम छात्रों में से एक न्यादर्श का चयन कर प्रदत्त एकत्र करेंगे और परिकल्पना के कथन की वैधता की जांच करेंगे। इसके लिए हम कुछ गणितीय या सांख्यिकी गणना करते हैं ताकि किसी निष्कर्ष पर पहुंचा जा सके। यह उपकल्पना कानून की इस मान्यता पर आधारित है कि कोई भी व्यक्ति तब तक दोषी नहीं है, अर्थात उसमें और सामान्य व्यक्ति में कोई अंतर नहीं है, जब तक कि उसके खिलाफ साक्ष्य न मिल जाए। इसी प्रकार शून्य उपकल्पना में दो चरों में तब तक कोई अंतर नहीं माना जाता जब तक कि शोध के परिणामों द्वारा यह सिद्ध न हो जाए। इसे सांख्यिकी उपकल्पना भी कहते हैं। Professor R A Fisher, R A Fisher प्रतिकृति, रिप्लिकेशन के सिद्धांत, यादृच्छिकीकरण, रैंडमाइजेशन और अनुसंधान में स्थानीय नियंत्रण जैसी अवधारणाओं के मुख्य प्रतिपादक है। दिशात्मक और गैर दिशात्मक उपकल्पना, directional and non directional hypothesis. छात्र और छात्राओं के शैक्षिक प्रदर्शन से संबंधित अध्ययन में शून्य परिकल्पना यह होगी कि छात्र और छात्राओं का प्रदर्शन स्तर समान है। दिशात्मक उपकल्पना में यह कहा जा सकता है कि कक्षा प्रदर्शन में छात्र छात्राएं से अधिक सक्षम है या छात्राएं छात्रों से अधिक सक्षम है। गैर दिशात्मक उपकल्पना सिर्फ यह कहती है कि कक्षा प्रदर्शन में छात्र और छात्राओं के बीच में प्रदर्शन का अंतर है, इससे ज्यादा कुछ नहीं। सोपान दो, स्टेप दो, अनुसंधान अभिकल्प तैयार करना, प्रिपेयरिंग रिसर्च डिजाइन। अनुसंधान प्रक्रिया में उन परिकल्पना की रूपरेखा निरूपित करने के बाद इसका अगला चरण अनुसंधान अभिकल्प तैयार करना है। अनुसंधान अभिकला किसी भी अध्ययन के लिए मल के यहाँ अध्ययन का अनुसंधान की आधारशिला होती है। यह आधारभूत नको करने का दृष्टिकोण है, जैसे अध्ययन का कार्य क्षेत्र किस प्रकार प्रदान एकत्रित किए जा सकते हैं और प्रदान एकत्रित करने एवं उनका न करने के लिए कौन सी विधि अपनाई जानी चाहिए। अनुसंधान अभिकल्प एक गतिविधि है और यह अनुसंधान उद्देश्यों को ध्यान में रखते हुए समय पर आधारित एक योजना है। यह जानकारी एकत्र करने के तरीकों एवं उनके स्रोतों के बारे में शोधार्थी का मार्गदर्शन करता है। यह अध्ययन के तहत चरों के बीच संबंध निर्दिष्ट करने की एक रूपरेखा है। यह आवश्यक जानकारी को एकत्रित करने और उनका विश्लेषण करने की विधियों एवं प्रक्रियाओं की निर्दिष्ट करने की एक महायोजना है। इसलिए अनुसंधान उपकल्प में निम्नलिखित विचार समावेशित किए जाते हैं। एक, शोध अध्ययन का उद्देश्य।
दो, प्रदत्त एकत्रित करने की विधि का चयन करना। तीन, जानकारी के स्रोत। चार, प्रदत्त एकत्रित करने के साधन। पाँच, प्रदत्तों का गुणात्मक और मात्रात्मक रूप में विश्लेषण करना। अनुसंधान उपकल्प के लाभ। Benefits of research design. एक, यह अनुसंधान को कार्यकुशल बनाता है। दो, इसमें संसाधनों का अनुकूलतम उपयोग किया जाता है, जैसे समय और धन के न्यूनतम व्यय से अधिकतम सूचना प्राप्त करना। तीन, यह अभिकल्प अनुसंधान में लचीलापन लाते हैं। चार, इससे पूर्वाग्रह की संभावना कम होती है। पाँच, यह अनुसंधान की विश्वसनीयता और निष्पक्षता बढ़ाते हैं। संपर्कों की संख्या के आधार पर अध्ययन। अभिकल्प, study design on the basis of number of contacts. अनुसंधान अवधि के दौरान संपर्कों की संख्या के आधार पर अनुसंधान दो प्रकार के हो सकते हैं। एक, पार अनुभागीय अभिकल्प। दो, अनुय अभिकल्प। पार अनुभागीय अभिकल्प, क्रॉस सेक्शनल स्टडी डिजाइन। एक, इस प्रकार के अध्ययन में अनुसंधान प्रक्रिया के दौरान प्रदत्त केवल एक बार ही एकत्रित किए जाते हैं। ऐतिहासिक शोध इसका उदाहरण। दो, अनुदैर्ध्य अभिकल्प, लॉन्गिट्यूडनल स्टडी डिजाइन। इस प्रकार के अध्ययन में चयनित प्रतिदर्श इकाइयों से जानकारी एक से अधिक बार एकत्रित की जाती है। उदाहरण के लिए, एक संगठन का संसाधन विभाग कर्मचारियों के वेतन वृद्धि से पहले संतुष्टि के स्तर की प्रदत्त प्राप्त करता है और फिर वेतन वृद्धि के बाद उनकी संतुष्टि के स्तर के बारे में प्रदत्त एकत्र कर सकता है। दूसरा उदाहरण है, जब एक दवा का प्रभाव देखने के लिए किया गया प्रयोग है, रोगी व्यक्ति को दवा खिलाने से पहले और बाद के स्वास्थ्य स्थिति के बारे में प्रदत्त एकत्रित करना और उनका तुलनात्मक विश्लेषण करना। संदर्भ अवधि के आधार पर अध्ययन अभिकल्प, study design on the basis of reference period. एक पूर्वव्यापी अध्ययन अभिकल्प, रेट्रोस्पेक्टिव स्टडी डिजाइन, यह अतीत में हुई किसी घटना या स्थिति से संबंधित है। दो, भावी अध्ययन अभिकल्प, पर्सपेक्टिव स्टडी डिजाइन, यह भविष्य में होने वाली घटना की संभावना से संबंधित है। अध्ययन अभिकल्प संदर्भ अवधि के आधार पर पूर्वव्यापी और भावी अध्ययन दोनों का एक संयोजन हो सकता है। जांच के आधार पर अध्ययन अभिकल्प, study design on the basis of nature of investigation. अनुसंधान को मुख्य तौर पर अध्ययन अभिकल्प के उद्देश्य से दो भागों में वर्गीकृत किया जा सकता है, प्रयोगात्मक अध्ययन और गैर प्रयोगात्मक अध्ययन। प्रयोगात्मक अध्ययन, एक्सपेरिमेंटल स्टडी। यदि हम कक्षा में नई शिक्षा विधि का प्रभाव देखना चाहते हैं तो कक्षा को दो समूहों में विभाजित कर दिया जाता है, प्रयोगात्मक समूह और नियंत्रण समूह। एक प्रयोगात्मक समूह, एक्सपेरिमेंटल ग्रुप, जिस समूह में नई विधियां प्रयोग में लाई जाती हैं या कोई परिवर्तन किया जा सकता है, उसे प्रयोगात्मक समूह कहा जाता है। दो, नियंत्रण समूह, कंट्रोल ग्रुप, जिसकी इकाइयों पर केवल परंपरागत विधि ही अपनाई जाती है, उसे नियंत्रण समूह कहते हैं। एक प्रयोग में नियंत्रण का अर्थ है कि शोधकर्ता उस प्रयोग में एक ही समय में विभिन्न कारकों के प्रभाव की जांच करना चाहता है।
उदाहरण के लिए मान लीजिए एक दवा निर्माता कंपनी अपनी दवा की प्रभावशीलता को जानने के लिए एक अनुसंधान कर रही है। इस उद्देश्य से रोगियों या प्रतिभागियों की दो समूहों में विभाजित कर दिया। एक वह समूह जिसको दया का उपचार दिया जा रहा है, उसको हम प्रयोगात्मक समूह कहेंगे, जिसकी परंपरागत उपचार या नई दवा का कोई उपचार नहीं दिया जा रहा, उनकी नियंत्रण समूह कहेंगे। इनके तुलनात्मक अध्ययन से हमें दवा की प्रभावशीलता का पता चल सकता है। आकस्मिकरण रैंडमाइजेशन। आकस्मिकरण के द्वारा शोधकर्ता न्यादर्श के चयन में या शोध प्रक्रिया के दौरान पूर्वाग्रह की त्रुटि से बचना है। आकस्मिकरण में हम विषयनिष्ठ से वस्तुनिष्ठ की ओर जाते हैं। इसमें निम्नलिखित पहलुओं को सम्मिलित किया गया है। एक, प्रयोगात्मक या नियंत्रण समूह के रूप में एक समूह का चयन करना यादृच्छिक रैंडम है। दो, सभी प्रतिभागियों पार्टिसिपेंट्स को प्रयोगात्मक समूह या समूह के चयन समान अवसर प्राप्त होता गैर प्रयोगात्मक अध्ययन नॉन एक्सपेरिमेंटल स्टडी। यह एक पूर्वव्यापी अध्ययन है। गैर प्रयोगात्मक अध्ययन अभिकल्प के अन्य प्रकार भी हो सकते हैं। कुछ महत्वपूर्ण गैर प्रयोगात्मक अध्ययन अभिकल्प इस प्रकार हैं। एक, क्रियात्मक अनुसंधान एक्शन रिसर्च। यह वह अनुसंधान है जिसका लक्ष्य किसी तात्कालिक समस्या का समाधान ढूंढना है, अर्थात जहां समस्या उत्पन्न हुई है वहीं उसके समाधान के लिए किया गया शोध क्रियात्मक अनुसंधान है। उदाहरण के लिए क्रियात्मक अनुसंधान का उद्देश्य शिक्षक द्वारा कक्षा की समस्याओं को उजागर करना है और फिर कक्षा में सुधार करने के लिए उन समस्याओं पर अमल करना है। क्रियात्मक अनुसंधान चर्चा पहले भी की जा चुकी है। दो, सहस्त्र अध्ययन कोहोर्ट स्टडी। यह मुख्यतः एक प्रकार का चिकित्सा अनुसंधान है जो रोग के कारणों की जांच करता है, जोखिम कारकों और स्वास्थ्य परिणामों बीच संबंध स्थापित करता है। सामाजिक शोध में इस प्रकार का अध्ययन कुछ सामान्य विशेषताओं पर आधारित होता है। उदाहरण के लिए 1980 के दशक में जन्मे वैवाहिक व्यक्तियों में तलाक की दर कितनी है। तीन, प्लेसिबो नियंत्रित अध्ययन प्लेसबो कंट्रोल्ड डिजाइन। कई बार ऐसा देखने में आता है कि कुछ रोगी अपने स्वास्थ्य में सुधार दिखाते हैं जबकि उनका नकली उपचार किया जाता है, जैसा कि उनकी सिर्फ चीनी की गोलियां दी जाती है, सिर्फ एक चोर लगाकर ऑपरेशन किया जाता है इत्यादि। तत्र अनुसंधान के दृष्टिकोण से किसी उपचार विधि का प्रभाव देखने के लिए यह पता नहीं रहता कि क्या उपचार अपना कार्य कर रहा है या नहीं, बल्कि यह प्रश्न उठता है कि उपचार प्लेसिबो से अधिक प्रभावी है या नहीं। इसमें नियंत्रित समूह सिद्धांत का उपयोग किया जा सकता है, जिसके अनुसार रोगियों को तीन समूह में विभाजित किया जा सकता है। पहला समूह जिसकी वास्तविक उपचार मिल रहा है, दूसरा समूह ऐसा कि जिसको प्लेसिबो उपचार मिल रहा है, और तीसरा समूह ऐसा जिसको कोई भी उपचार नहीं मिल रहा। फिर प्रदन एकत्रित करने एवं तुलनात्मक विश्लेषण के बाद हम इस निष्कर्ष पर पहुंच सकते हैं कि दवा प्रभावशाली है भी या नहीं, और अगर है तो कितनी। चार, ओपन लेवल ओपन लेबल अनुसंधान परीक्षण प्लेसिबो के विपरीत इसमें कोई जानकारी छिपाने का प्रयास नहीं किया जाता। यहाँ सब रोगियों को पता होता है कि वे स्वयं और अन्य रोगी किस प्रकार के उपचाराधीन है। सोपान तीन, स्टेप तीन, प्रदत्त संग्रह उपकरण विकसित करना। डेवलपिंग डेटा कलेक्शन इंस्ट्रूमेंट्स। प्रदत्त को तथ्यों का प्रतिनिधित्व करने के लिए एकत्रित की गई जानकारी के रूप में परिभाषित किया गया है। प्रदन के बारे में कुछ महत्वपूर्ण तथ्य अग्रलिखित हैं।
एक प्रदत्त उपकल्पनात्मक चरों के बारे में तथ्यों का प्रतिनिधित्व करते हैं। दो यदि प्रदत्त के निष्कर्ष उपकल्पना अनुरूप है तो शून्य उप की स्वीकार किया जाता है। तीन यदि प्रदत्त उपकल्पना के अनुरूप नहीं है, अस्वीकृत कर दिया जाता है। ती उपकल्पन प्रदत्तों को निम्नलिखित रूप में वर्गीकृत किया जा सकता है। एक प्राथमिक एवं गौण प्रदत्त। दो वस्तुनिष्ठ एवं विषयनिष्ठ प्रदत्त। तीन गुणात्मक एवं परिमाणात्मक प्रदत्त। प्राथमिक प्रदत्त एवं गौण प्रदत्त primary data and secondary data. प्राथमिक प्रदत्त वर्तमान अनुसंधान परियोजना के विशिष्ट उद्देश्य से एक किए जाते हैं, जबकि गौण प्रदत्त कुछ अन्य अनुसंधान के उद्देश्य एकत्रित किए जाते हैं। प्राथमिक प्रदत्त शोधकर्ता द्वारा नए सिरे से एक किए जाते हैं और यह सर्वेक्षण, टिप्पणियों और प्रयोगों पर आधारित होते हैं। यह काफी खर्चीले होते हैं एवं इन्हें प्राप्त करना कठिन होता है। गौण प्रदत्त बाह्य स्रोतों द्वारा एकत्रित किए जाते हैं, जैसे रेडियो, इंटरनेट, पत्रिकाएं, किताबें और समाचार पत्र इत्यादि। ये विभिन्न उद्देश्यों के लिए एकत्रित किए जा सकते हैं। यह प्रदत्त मित, कॉस्ट इफेक्टिव होते हैं और इनसे जानकारी सरलता से प्राप्त की सकती है। वस्तुनिष्ठ प्रदत्त एवं विषयनिष्ठ प्रदत्त objective data and subjective data. वस्तुनिष्ठ प्रदत्त ऑब्जेक्टिव डेटा किसी एक व्यक्ति के विचारों संबंधित नहीं होते हैं। इनका उपयोग मात्रात्मक अनुसंधान में किया जान पाँच है। दूसरी ओर विषयनिष्ठ प्रदत्त सब्जेक्टिव डेटा केवल एक व्यक्ति की राय पर आधारित हो सकते हैं या यह शोधकर्ता पर निर्भर हो सकते हैं। इनका उपयोग गुणात्मक अनुसंधान में किया जाता है। ख गुणात्मक प्रदत्त और मात्रात्मक प्रदत्त qualitative data and quantitative data. गुणात्मक प्रदत्त में संख्यात्मक मूल्यों के बिना ही वस्तुओं का वर्णन किया जाना है। उदाहरण के लिए अन्य साक्षात्कार से नयों की उत्पत्ति करना। इसके लिए शोधकर्ता की या की आवश्यकता होती है। मात्रात्मक प्रदत्त में का उपयोग वस्तुओं के गुण प्रतिनिधित्व करने के लिए किया जाता है। दन में विल प्रति लार्ज सैंपल की आवश्यक होती है और इसमें उचित न्याय अभिकल्प के साथ सामान्यीकरण करने की क्षमता भी अधिक होती है। नी अवलोकन विधि ऑब्जर्वेशन मेथड वैज्ञानिक सी में है। यह विधि व्यवहारिक विज्ञान में है के माधात्कार के बिना जानकारी न की जाती है और संबंधित होती है। इस विधि में अनुसंधानकर्ता द्वारा प्राथमिक प्रदत्त एकत्रित किए जाते हैं। इस विधि द्वारा गहराई से अध्ययन संभव हो पाता। एक इस विधि का प्रयोग इन समस्याओं के अध्ययन हेतु किया जाता है जिनके बारे अनुमान के द्वारा या पूछकर नहीं जाना जा सकता है। अ अवलोकन के प्रकार टाइप्स ऑफ ऑब्जर्वेशन। एक संरचन अवलोकन स्ट्रक्चर्ड ऑब्जर्वेशन इसका प्रयोग वर्णनात्मक अनुसंधान के लिए किया जाता है। दो अमर्चित अवलोकन अनस्ट्रक्चर्ड ऑब्जर्वेशन इसका उपयोग समन्वेषी अनुसंधान एक्सप्लोरेटरी रिसर्च में होता है। तीन प्रतिभागी अवलोकन पार्टिसिपेंट ऑब्जर्वेशन सप्रतिभागी अवलोकन एक गुणात्मक अनुसंधान विधि है जिसमें शोधकर्ता न केवल अनुसंधान प्रतिभागियों की गतिविधियों को प्रत्यक्ष रूप से देखता है बल्कि अनुसंधान प्रतिभागियों के वातावरण में समावेशित हो जाता है। इसमें निम्नलिखित गुण सम्मिलित है। ए वैधता वैलिडिटी क्योंकि जानकारी स्वयं एकत्रित की जाती है। स।
बी अंतर्दृष्टि इंट्यूशन इससे शोधकर्ता को यह जानकारी मिल जाती है जो बाहरी व्यक्तियों को नहीं मिल सकती है। सी लचीलापन फ्लेक्सिबल जानकारी प्राप्त करने के लिए स्थिति के अनुसार डाला जा सकता है। एक परंतु इसकी कुछ सीमाएँ भी है, जैसा कि पूर्वाग्रह की संभावना ज्यादा खर्चीला होना, दीर्घकाल, छोटा प्रतिदर्श इत्यादि। चार गैर प्रतिभागी अवलोकन नॉन पार्टिसिपेंट ऑब्जर्वेशन यह काफी हद तक प्रतिभागी अवलोकन से विपरीत स्थिति है। पर्यवेक्षक समूह की गतिविधियों में भाग लिए बिना निष्क्रिय रूप में समूह की गतिविधियों का अवलोकन करता है। इसका सबसे बड़ा लाभ पूर्वाग्रह से मुक्त होना है, परंतु जानकारी इतनी गहन नहीं मिल पाती है। पाँच अन्य अवलोकन ब्लाइंड ऑब्जर्वेशन इसका उद्देश्य अनुसंधान की पूर्वाग्रह से पूर्णतया मुक्त करना है। इसमें परीक्षण अधीन व्यक्तियों को निरुद्देश्यता से रैंडमली प्रयोगात्मक और नियंत्रण समूहों में विभाजित कर दिया जाता है। इस बात का पता शोधकर्ता को भी नहीं होता कि किस व्यक्ति को किस समूह के अंतर्गत रखा जाता है, यह शोधकर्ता को बाद में ही पता चलता है। अवलोकन की सीमाएँ लिमिट्स ऑफ ऑब्जर्वेशन। एक ऐसे कई व्यवहारिक पहलू होते हैं जिनका प्रत्यक्ष रूप से अवलोकन नहीं किया जा सकता है। दो यह विधि काफी खर्चीली है। सर्वेक्षण विधि सर्वे मेथड सर्वेक्षण विधि की पूरक है। सर्वेक्षण से तात्पर्य ऐसे अध्ययन साधक किसी विशेष स्थान पर जाकर कुछ अवस्थाओं या संबंधित सही सूचनाओं का सकल करता है, जैसे स्कूलों का सर्वेक्षण। यह दृष्टिकोण वर्णनात्मक जानकारी जुटाने के लिए सबसे अनुकूल है और यह शोध प्रत्यक्ष या अप्रत्यक्ष रूप से किया जा सकता है। यह विधि दो प्रकार की होती है। एक संरचित सर्वेक्षण स्ट्रक्चर्ड सर्वेस उदास स्माइली इसमें प्रतिवादियों से जानकारी प्राप्त करने हेतु प्रश्नों की औपचारिक सूची का उपयोग किया जाता है। दो असंरचित सर्वेक्षण अनस्ट्रक्चर्ड सर्वेस उदास स्माइली इसमें साक्षात्कारकर्ता को लचीलापन मिलता है कि प्रतिवादी से जानकारी कैसे प्राप्त करनी है। वह उद्देश्य प्राप्त करने के लिए साक्षात्कार को अपनी इच्छा से दिशा दे सकता है। सर्वेक्षण विधि के लाभ बेनिफिट्स ऑफ सर्वे मेथड। एक यह अवलोकन विधि की तुलना में कम खर्चीली होती है। दो इस विधि के द्वारा विभिन्न प्रकार की जानकारियां प्राप्त की जा सकती है। सर्वेक्षण विधि की सीमाएँ लिमिटेशंस ऑफ सर्वे मेथड। एक इसमें गोपनीयता की समस्या रहती है। ई दो इस विधि में कुछ प्रतिवादियों की तरफ से अनिच्छा की संभावना रहती है। सात एक टी तीन यह किसी पूर्वाग्रह से ग्रस्त भी हो सकते हैं। संपर्क विधि कॉन्टैक्ट मेथड। जानकारी मुख्यतः मेल, टेलीफोन एवं व्यक्तिगत साक्षात्कार द्वारा एकत्रित की जा सकती है। डाक प्रश्नावली मेल क्वेश्चनेयर्स। इसमें प्रश्नावली डाक से प्रतिवादी तक भेजी जाती है। वर्तमान में इसका उपयोग बहुत कम ही किया जाता है। या ग र डाक प्रश्नावली के लाभ बेनिफिट्स ऑफ मेल क्वेश्चनेयर्स। क एक इसमें प्रत्येक प्रतिवादी से कम लागत पर अधिक जानकारी प्राप्त की जाती है। न।
दो, मेल प्रश्नावली में प्रतिवादी व्यक्तिगत प्रश्नों के उत्तर अधिक निष्ठापूर्वक से दे सकता है। तीन, इसमें पूर्वाग्रह से रहित होने की संभावना अधिक होती है। चार, यह प्रतिवादियों के लिए उत्तर देने में सुविधाजनक होती है। डाक प्रश्नावली की सीमाएँ। लिमिटेशंस ऑफ मेल क्वेश्चनेयर्स एक, इस प्रश्नावली में लचीलापन नहीं होता है। या दो, यह टेलीफोन पर बात करने या व्यक्ति से अधिक समय लेती है। तीन, इसमें प्रतिक्रिया काफी समय बाद प्राप्त होती है। क्या पर शोधकर्ता का नियंत्रण बहुत कम होता है। विगत साक्षात्कार, पर्सनल इंटरव्यूइंग। इस साक्षात्कार में लचीलापन होता है और यह जानकारी एकत्रित करने लिए उपयोग किया जाता है। इसका उद्देश्य विचारों एवं अनुभवों का आदान प्रदान करना है। प्रशिक्षित साक्षात्कारकर्ता प्रतिवादी का ध्यान आकर्षित करते हैं। व्यक्तिगत साक्षात्कार का किसी भी प्रकार की प्रश्नावली में उपयोग किया जा सकता है। यह दो प्रकार का होता है, अवरोधन साक्षात्कार और समूह केंद्रित साक्षात्कार। अवरोधन साक्षात्कार, इंटरसेप्ट इंटरव्यूइंग। अवरोधन साक्षात्कार के लाभ। एक, यह साक्षात्कार विपणन अनुसंधान में व्यापक रूप से प्रयोग किया जाता है, जैसे पर्यटन में। दो, इसके माध्यम से शोधकर्ता कम समय में अधिक प्रतिभागियों तक पहुँच सकता है। तीन, इसमें घरों, कार्यालयों, सड़क पर या शॉपिंग मॉल में लोगों से बात करना शामिल है। अवरोधन साक्षात्कार की सीमाएँ। एक, इसमें साक्षात्कारकर्ता की ओर से त्रुटि और पूर्वाग्रह की संभावना होती है। दो, इसमें साक्षात्कारकर्ता बात करते समय असहज हो सकता है। समूह केंद्रित साक्षात्कार, फोकस ग्रुप इंटरव्यू। एक, यह साक्षात्कार मुख्य रूप से छह से दस लोगों को एकत्रित करके कुछ घंटों के लिए किया जाता है। यह किसी उत्पाद, सेवा या संगठन के बारे में बात करने के लिए आयोजित किया है। यह सब एक परिनियामक मॉडरेटर के पर्यवेक्षण में होता है, जो इस प्रकार के साक्षात्कार को एक दिशा प्रदान करता है। दो, इसमें परिनियामक की निष्ठा होना चाहिए एवं उसे विषय का ज्ञान होना आवश्यक है। तीन, इस साक्षात्कार की वीडियो रिकॉर्डिंग भी की जा सकती है ताकि किसी संभावित विवाद से बचा जा सके। चार, यह साक्षात्कार एक व्यापक विषय एवं दृष्टिकोण से आरंभ होता है और बाद में विशिष्ट विषयों पर केंद्रित होने की संभावना होती है। इसके लिए परिनियामक महत्वपूर्ण भूमिका अदा करना है। लेकिन इस विधि की अपनी सीमाएँ हैं। इस प्रतिदर्श का आकार छोटा रहता है, जिससे सामान्यीकरण करना कठिन हो जाता है और वस्तुनिष्ठता की संभावना अधिक रहती है। प्रश्नावली सर्वेक्षण, क्वेश्चनेयर सर्वे। यह सूचना प्राप्त करने की अत्यधिक प्रचलित, साधारण बहुमुखी लागत वाली आत्मसंवाद है। इसके एक पूर्व निर्धारित प्रश्न का मुख्य विकसित किया जाता है। इसमें याद की लिखित रूप में देना होता है। ख अति सचित साक्षात्कार स्ट्रक्चर्ड इंटर्स प्रश्नावली की व्यक्ति के एक उत्तर देते हैं तथा अनुसंधान की है।
Open ended questionnaire on questionnaires मुफ्त में कोई भी यह उचित समझता है, जबकि अमृत के अंतर्गत प्रश्न तथा संभावित उत्तर दिए होते हैं और प्रतिवादी को हर है। अमुक्त प्रश्नों की प्रतिक्रियाओं के उदाहरण इस प्रकार ही सकते हैं, नहीं माही तत् इत्यादि का प्रयोग मुख्यतः की प्रत्याशाओं तथा आकांक्षाओं की जानकारी हेतु किया जाता है। सर्वेक्षण डाक द्वारा प्रश्नावली भेजकर भी किया जाता है। सोपान चार, स्टेप चार। न्यादर्श या प्रतिदर्श चयन, सेलेक्टिंग सैंपल्स। न्यादर्श की परिभाषा गुण और के अनुसार एक न्यादर्श साई नाम स्पष्ट करता है, संपूर्ण समूह का एक निम्नतम प्रतिनिधित्व है। अनुसंधान का मुख्य उद्देश्य वास्तविकता को जानता है, समष्टि के बारे में अधिकाधिक जानकारी प्राप्त करना। हमसे भी ज्ञान में कि समष्टि या जन पॉपुलेशन क्या है, यह उन इकाइयों या प्रतिवादियों का समूह है जिसके बारे में ज्ञान प्राप्त करना चाहते हैं के अनुसार इकाई मनुष्य सर कुछ भी हो सकता है। यदि समति की गणना की जा सके और को भी किया जा सके तो उसको सीमित समाप्ति पॉपुलेशन कहा जाता है। यदि संख्या बहुत ज्यादा है या जिसकी न की जा सके तो उसको असीमित समर्पित इन्फिनिट पॉपुलेशन कहा जाता है। यदि शोधकर्ता की समति के बारे में प्रदन डेटा प्राप्त करते हैं तो इसे दो प्रकार से किया जा सकता है। तो यह कहीं हर इकाई से दम एक छिन करे या फिर उसके लिए प्रदान विधि की पहली विधि को जनगणना विधि आइसमास मेथड का आत है। इससे शोधार्थी की जानकारी सीमित सकती है, लेकिन सकी स्वागत बच जायसी और समय भी अधिक लगेगा कलियों में जब तक सदन को हो सकता है कि समष्टि की या विशेषताएं इसलिए प्रतिविधि उपयोग हो जाती है। यादर्श को समर्पित का लघु प्रतिनिधिकारी रिप्रेजेंटेटिव जाता है, लेकिन इसके लिए मॉल न करने की निश्चित प्रक्रिया अपनाई जाती है। प्रतिनिधिक होने का त्यस को परिभाषित करने वाले गुणधर्म प्रति अनुपात में उपस्थित हो जिस असमानुपात में सकता है। हम के बारे में जो भी आकखिकी पहले से ही उपल हो जिसको हम उपकल्पना करते हैं उसको हिमाचल या मीटर पॉपुलर पैरामीटर कहते हैं। जो सांख्यिकी पका हम के बारे में प्राप्त करते हैं उसको न्यादर्श सांख्यिकीय कहा जाता है। तारक तथा सामाजिक विषयों के शोध कार्यों में न्यादर्श का विशेष होता है। इसके बिना शोध कार्य का पूरा नहीं किया जा सकता है। द्राम जनसंख्या का वह अंश होता है जिसमें अपनी समष्टि पॉपुलेशन का समस्त विशेषताओं का प्रतिबिंब रहता है। न्यादर्श का संपूर्ण से अध्ययन के लिए ऐसी इकाई को पृथक करना है जो संपूर्ण का प्रतिनिधित्व करती है तथा संपूर्ण की अपेक्षा छोटी है। न्यादर्श शोध कार्य की व्यवहारिक तथा समय, धन, शक्ति की दृष्टि से मितव्ययी बनाती है। न्यादर्श चयन की आवश्यकता, नीड ऑफ सैंपलिंग। एक अनुसंधान व्यय में कमी, reduction in cost of research. न्यादर्श का उपयोग सर्वेक्षणों में अधिक होता है जहां सीमित धन, समय, व्यक्तियों एवं साधनों से एक जनसंख्या के विषय में किसी चर का मान प्रस्तुत करना पड़ता है। वहां यदि सभी इकाइयों का सर्वेक्षण किया गया तो सीमित साधनों से सीमित समय में काम संपन्न नहीं होगा। दो, दक्षता में वृद्धि, इंक्रीज इन एबिलिटी। परिणाम एवं उसको प्राप्त करने के लिए किए गए व्यय के अनुपात को दक्षता कहते हैं। यदि सभी इकाइयों का अध्ययन न करने से परिणाम में कुछ त्रुटि रह गई तो भी व्यय में कमी हो जाने के कारण सर्वेक्षण की दक्षता बढ़ जाती है।
तीन, परिणाम की शुद्धता, एक्यूरेसी ऑफ रिजल्ट। सटीक परिणाम प्राप्त करना अनुसंधान में कार्यरत लोगों की कुशलता पर निर्भर करता है। सभी इकाइयों का अध्ययन करने के लिए अधिक व्यक्तियों की आवश्यकता होगी, जिन्हें सीमित साधनों से प्राप्त नहीं किया जा सकता है। यदि सर्वेक्षण दोषपूर्ण हुआ तो अधिक इकाइयों के अध्ययन से त्रुटि में विस्तार ही होगा। पियाफफ्यूरारी मेथड ऑफ सैंपलिंग की विशिष्ट विधियों द्वारा किया जाता है। इन न्यादर्श विधियों को दो भागों न्यादर्श में प्रतिनिधि या पर्याप्तता का गुण होने के लिए न्यादर्श की क्रिया मेटा गया है। एक, संभाव्यता न्यादर्श, प्रोबेबिलिटी सैंपलिंग। दो, असंभाव्यता न्यादर्श, नॉन प्रोबेबिलिटी सैंपलिंग। संभाव्यता न्यादर्श, प्रोबेबिलिटी सैंपलिंग। जनसंख्या की किसी इकाई को न्यादर्श में सम्मिलित करने के लिए उसका चयन संयोग पर निर्भर करे तो उस चयन विधि को संभाव्यता कहते हैं। संभाव्यता न्यादर्श के प्रकार। एक, सरल यादृच्छिक न्यादर्श, सिंपल रैंडम सैंपल। दो, स्तरीकृत यादृच्छिक न्यादर्श, स्ट्रैटिफाइड रैंडम सैंपल। तीन, समूह न्यादर्श, क्लस्टर सैंपल। अब हम इनका विस्तार से वर्णन कर रहे हैं। एक, सरल यादृच्छिक न्यादर्श, सिंपल रैंडम सैंपल। इस प्रक्रिया में जनसंख्या की इकाइयां क्रमांकित कर ली जाती हैं। इस प्रकार प्रत्येक इकाई का एक क्रमांक होता है। इकाइयों को इस प्रकार लिखना रूपरेखा तैयार करना कहलाता है, जो कि इस प्रक्रिया में सबसे कठिन कार्य है। इस न्यादर्श में इकाइयों को इस प्रकार चुना जाता है कि ए, प्रत्येक इकाई के चुने जाने की संभावना समान होती है। बी, एक इकाई का चुना जाना किसी दूसरी इकाई के चुने जाने की संभावना को प्रभावित नहीं करता है। दो, स्तरीकृत या वर्गीकृत संभाव्य न्यादर्श, स्ट्रैटिफाइड प्रोबेबिलिटी सैंपलिंग। प्राय जब समष्टि विजातीय हेटेरोजेनस होती है तब हम वर्गीकृत संभाव्य न्यादर्श का प्रयोग करते हैं। ये इस बात को ध्यान में रखकर किया जाता है कि न्यादर्श की जनसंख्या का प्रतिनिधित्व पर्याप्त रूप से करना चाहिए। इसके लिए यह आवश्यक है कि न्यादर्श का मानक विचलन या इकाइयों की जनसंख्या को समवायी स्तरों में विभाजित कर लेते हैं। यदि किसी विद्यालय में शहर और गांव से छात्रों का चालीस साठ का अनुपात है तो यह सुनिश्चित किया जाता है कि न्यादर्श में भी यह अनुपात चालीस छह सौ का रहे। यह स्तरीकरण प्रशासनिक सुविधा के लिए भी आवश्यक है। इसमें न्यादर्श की इकाइयों के मान का प्रसार, रेंज ऑफ वेरिएबल वैल्यूज, कम हो जाता है, जिससे मानक त्रुटि कम हो जाती है। यह इस विधि का सबसे बड़ा उपयोग है। तीन, समूह न्यादर्श, क्लस्टर सैंपलिंग। अगर न्यादर्श का क्षेत्रफल बहुत अधिक है, जिसको प्रशासनिक निगरानी एवं व्यय की दृष्टि से अधिक अनुपयोगी हो, तो समूह न्यादर्श बहुत सहायक होता है। यहाँ जनसंख्या को परस्पर अनन्य समूहों में विभाजित किया जा सकता है। उदाहरण के लिए हमने राष्ट्रीय स्तर पर ग्रामीण भारत में दसवीं कक्षा के छात्रों का सर्वेक्षण करना चाहते हैं। हम सबसे पहले कुछ राज्यों का चयन करेंगे, फिर उनमें से जिलों का, फिर ब्लॉक एवं गांव के स्तर पर जाकर चयन करेंगे। लेकिन जिन विद्यालयों का चयन करेंगे हो सकता है कि वहां हम पूरी कक्षा ही न्यादर्श के लिए ध्यान में रखेंगे। असंभाव्यता न्यादर्श, नॉन प्रोबेबिलिटी सैंपलिंग। असंभाव्यता न्यादर्श इकाई चयन की प्रचलित पद्धति है। इस विधि में शोधकर्ता अपने विवेक से इकाइयों का चयन करता है और न्यादर्श को प्रतिनिधि एवं पर्याप्त बनाने के लिए कुछ नियमों या पूर्व ज्ञान का उपयोग करता है। के प्रकार।
सुविधा न्यादर्श कन्वीनियंस सैंपलिंग। अपनी सुविधा के अनुसार जनसंख्या का वह भाग न्यादर्श लिए चयन करता है, जिससे जानकारी लेना सबसे आसान हो। हम इसको सुविधा न्यादर्श कहते हैं, लेकिन यह विधि पक्षपात की दृष्टि से त्रुटि से रहित नहीं है। सोद्देश्य न्यादर्श पर्पोसिव सैंपलिंग। कुछ शोध कार्य न्यादर्श के प्रतिनिधित्वता नहीं चाहते, उन्हें अपने विशेष उद्देश्य के लिए एक विशेष उद्देश्य न्यादर्श चाहिए। इसकी प्रमुख विशेषताएं। ए. शोधकर्ता विशिष्ट समूह का अध्ययन अच्छी प्रकार से कर सकते हैं। बी. शोधकर्ता का इकाइयों पर अच्छा नियंत्रण रहता है। ई. न्यादर्श समूहों की तुलना भली भांति कर सकते हैं। तीन। कोटा न्यादर्श कोटा सैंपलिंग। इस विधि में शोधकर्ता कई वर्गों में से एक निश्चित संख्या के प्रतिवादी से जानकारी प्राप्त करता है। इसमें भी सुविधा का ध्यान रखा जाता है ताकि जिस प्रतिदर्श का चयन किया जाता है उस तक पहुंचना सरल हो। चार। आकस्मिक न्यादर्श एक्सीडेंटल सैंपलिंग। यह भी सुविधा न्यादर्श जैसा ही है, पर इसमें प्रतिवादी एक ही जगह से मिल जाते हैं। मान लो कि शोधकर्ता का प्रदत्त आकार 100 साधारण व्यक्ति है, तो वह किसी माल या पार्क के बाहर जो भी 100 व्यक्ति मिले उनसे जानकारी प्राप्त कर सकता है। पाँच। स्नोबॉल न्यादर्श स्नोबॉल सैंपलिंग। इसमें प्रारंभिक जानकारी कुछ व्यक्तियों से प्राप्त की जाती है। ये व्यक्ति प्रदत्त के लिए कुछ और व्यक्तियों का नाम सुझाएंगे जिनसे जानकारी प्राप्त की जा सकती है। ये प्रक्रिया चलती रहती है जब तक हमें वांछित प्रतिदर्श न मिल जाए। न्यादर्श या नमूना अभिकल्प का निर्धारण डिटर्मिनिंग सैंपल डिजाइन। एक। स्वयं न्यादर्श सैंपल इटसेल्फ। जिस न्यादर्श का हम सर्वेक्षण करना चाहते हैं उसकी प्रकृति क्या है। दो। न्यादर्श का आकार सैंपल साइज। विपुल न्यादर्श लघु न्यादर्शों की तुलना में अधिक विश्वसनीय परिणाम देते हैं। तीन। न्यादर्श का चयन सैंपलिंग। इसमें यह तय किया जाता है कि न्यादर्श का चयन कैसे किया जाना चाहिए। न्यादर्श संभाव्यता या असंभाव्यता न्यादर्श विधि द्वारा प्राप्त किया जा सकता है, जिनका वर्णन पहले किया जा चुका है। न्यादर्श के निर्धारण के संदर्भ में निम्न चार पीएस की अवधारणा का प्रयोग किया जा सकता है। एक। पर्पस अध्ययन का सटीक उद्देश्य क्या है। दो। पॉपुलेशन समष्टि की प्रकृति क्या है। तीन। प्रोसीजर समय, संसाधन, बजट आदि। चार। पब्लिशिंग प्रकाशन से इसके महत्व का पता चलता है। सोपान पाँच स्टेप पाँच। अनुसंधान प्रस्ताव लेखन राइटिंग अ रिसर्च प्रपोजल। अनेक संस्थान ये अनिवार्य कर देते हैं कि किसी भी अनुसंधान पर्य को स्वीकार करने से पहले उसका प्रस्ताव प्रस्तुत किया जाए। इस परियोजना का मूल्यांकन करने का आधार प्राप्त हो जाता है। यह गाइड और निधिकरण फंडिंग संबंधी औपचारिकताओं के लिए आवश्यक है। यह तीन से सात पृष्ठों का एक दस्तावेज है जो शोधकर्ता द्वारा जाता है। यह दस्तावेज प्रस्तावित अनुसंधान कार्यक्रम का विस्तृत विवरण प्रदान करता है। यह वस्तुतः संपूर्ण अनुसंधान प्रक्रिया की रूपरेखा प्रिंट की तरह होता है। अनुसंधान प्रस्तावों विभिन्न कारणों से लिखे हैं, जैसे अनुसंधान की प्रमाणीकरण की आवश्यकताओं के लिए।
अनुसंधान प्रस्ताव के मुख्य बिंदु main elements of research proposal. एक, अनुसंधान परियोजना की विशिष्ट रूप से आवश्यकता क्या होगा एवं कौन लाभार्थी होंगे। दो, समस्या का कथन और महत्व, संबंधित साहित्य का सर्वेक्षण। मेथड। तीन, किस प्रकार का प्रदत्त चाहिए और उसे कैसे एकत्रित करना होगा। चार, विश्लेषण। पांच, किसी संगठन या संगठनों से सहायता की आवश्यकता। छह, अवधि, सुविधाओं और धन की आवश्यकता। सात, प्रस्तावकों का परिचय पत्र और उनकी साख, क्रेडिबिलिटी। त। सोपान छह, स्टेप छह, प्रदत्तों का एकत्रीकरण, कलेक्टिंग डेटा। प्रदत्त एकत्रित करने के कई विकल्प या विधियां होती हैं और शोधकर्ता जांच की प्रकृति, उसका क्षेत्र, जांच के उद्देश्य, विनिमय लागत, समय की उपलब्धता इत्यादि को ध्यान में रखकर उनमें से किसी एक विधि का चयन की करता है। या प्राथमिक प्रदत्त प्रयोग या सर्वेक्षण के माध्यम से एकत्र किए जा सकते हैं। यदि शोधक किसी प्रयोग को आयोजित करना है तो वह उसके लिए परिमाणात्मक मापन या प्रत्ता है। का उनका परिकल्पना का परीक्षण करने के लिए विश्लेषण किया है। सर्वेक्षण के विषय में प्रदत्त निम्नलिखित तरीकों द्वारा एकत्र किए जा सकते हैं। का एक अवलोकन बी बाय ऑब्जर्वेशन के के एकत्रित की जाती है और से होती है। यह विधि बहुत खर्चीली होती है तथा इसमें सीमित जानकारी हो एकत्रित की जाती है। यह विधि उन अनुसंधानों के लिए उपयुक्त नहीं है जिनमें बड़े न्यादर्श उपयोग किए जाते ए। दो, व्यक्तिगत साक्षात्कार, पर्सनल इंटरव्यूज। इसमें चकर्ता संरचित दृष्टिकोण अपनाता है और इस साक्षात्कार में प्रश्न पूर्व निर्धारित होते हैं। इसमें आउटपुट भी काफी हद तक साक्षात्कारकर्ता की योग्यता पर निर्भर करता है। तीन, टेलीफोनिक साक्षात्कार, टेलीफोनिक इंटरव्यूज। जानकारी एकत्रित करने की विधि में टेलीफोनिक साक्षात्कार भी शामिल है। इसका प्रयोग तब किया जाता है जब सर्वेक्षण को बहुत ही सीमित समय में पूरा किया जाना हो। चार, मेल प्रश्नावली, मेल क्वेश्चनेयर्स उदा स्माइली। यह विधि आर्थिक एवं व्यावसायिक सर्वेक्षण में सबसे अधिक उपयोग की जाती है। प्रश्नावली के परीक्षण के लिए पायलट अध्ययन आयोजित किया जा सकता है और इसके औचित्य की जांच की जा सकती है। पांच, अनुसूचियां, स्केड्यूल्स। इस विधि में जानकारी एकत्रित करने के लिए प्रगणक, एनुमरेटर्स को विशेष रूप से नियुक्त और प्रशिक्षित किया जाता है। अनुसूचियों में प्रासंगिक प्रश्नों को शामिल किया जाता है। यह अनुमृतियां प्रतिवादियों द्वारा दिए गए उत्तरों के आधार पर प्रगणक द्वारा भरी जाती है। पर्यवेक्षकों द्वारा अनुसंधान प्रक्रिया की वैधता सुनिश्चित करने के लिए कुछ यादृच्छिक रैंडम जांच की जा सकती है। हालांकि शोधकर्ता को इन सभी कारकों पर ध्यान देना चाहिए, लेकिन यह ज्यादातर शोधकर्ता की योग्यता एवं अनुभव पर निर्भर करता है। सोपान सात, स्टेप सात, प्रदत्तों का प्रसंस्करण और विश्लेषण, प्रोसेसिंग एंड एनालाइजिंग डेटा। प्रदत्त एकत्रित करने के बाद अनुसंधान प्रक्रिया के अगले चरण में प्रदत्तों का विश्लेषण किया जाता है। प्रदत्तों के विश्लेषण के लिए उन्हें कुछ प्रबंधनीय समूहों या तालिका में संगठित किया जाना चाहिए और ऐसा प्रदत्तों का प्रासंगिक एवं उद्देश्यपूर्ण श्रेणियों में वर्गीकरण करके किया जा सकता।
एक, संपादन, एडिटिंग प्रदत्तों के शोधन या शुद्धि की प्रक्रिया को संपादन कहा जाता है। संपादन का मुख्य उद्देश्य प्रतिवादी द्वारा प्रदान किए गए गलत अनुमान, गलत वर्गीकरण और त्रुटियों की पहचान करना एवं उनको कम करना होता है। संपादन के माध्यम से कूटलेखन के लिए प्रदनों की गुणवत्ता में सुधार किया जाता है। दो, कूटलेखन, कोडिंग यह अनुसंधान में किसी चर के माप पर निर्भर करता है। कूटलेखन के लिए सबसे पहले यह सुनिश्चित किया जाना चाहिए कि प्रदत्त गुणात्मक है या परिमाणात्मक। गुणात्मक प्रदत्त वर्णनात्मक, श्रेणीगत, कैटेगोरिकल या असत, डिस्क्रीट हो सकते हैं। परिमाणात्मक और स्पष्ट जानकारी को संख्यात्मक मूल्यों में परिवर्तित करके संसाधित किया जाता है। यह आमतौर पर उस स्तर पर किया जाता है जब प्रदर्शों की श्रेणियों को प्रतीकों में परिवर्तित करते हैं, जिन्हें बाद में सारणीबद्ध किया और गिना जा सकता है। वर्णनात्मक या गुणात्मक प्रदत्त में शोधकर्ता सभी साक्षात्कार की प्रतिलिपि के माध्यम से चलता है, जिसमें लोग एक ही घटना को व्यक्त करने के लिए अलग अलग शब्दों का प्रयोग कर सकते हैं। प्रदत्तों का वर्गीकरण, क्लासिफिकेशन ऑफ डेटा। प्रदत्तों का वर्गीकरण एक ऐसी प्रक्रिया है जिसमें प्रदत्तों को सामान्य विशेषताओं के आधार पर समूहों या वर्गों में क्रमबद्ध किया जाता है। यह निम्नलिखित तरीके से किया जा सकता है। विशेषताओं के अनुसार वर्गीकरण, क्लासिफिकेशन अकॉर्डिंग टू एट्रीब्यूट्स। प्रदत्त वर्णनात्मक या संख्यात्मक हो सकते हैं। इसके अलावा वर्गीकरण या तो सरल वर्गीकरण हो सकता है या बहुसंख्यक वर्गीकरण। एक डॉट सरल वर्गीकरण, सिंपल क्लासिफिकेशन। इस वर्गीकरण में हम केवल एक विशेषता पर विचार करते हैं और संपूर्ण समष्टि को दो वर्गों में विभाजित करते हैं। पहला समूह जिसमें एक विशेष गुण होता है, दूसरा समूह वह जिसमें वह गुण नहीं होता है। उदाहरणार्थ वर्गांतराल के अनुसार वर्गीकरण, classification according to class intervals. वर्गीकरण आय, उम्र, भार, कर, उत्पादन आदि से संबंधित प्रदनों के साथ किया जाता है। ऐसे परिमाणात्मक प्रदत्तों की चरों के मांख्यिकी के रूप में जाना जाता है और उन्हें वर्ग अंतराल के आधार पर वर्गीकृत किया जाता है। सारणीकरण, टैबुलेशन। सारणीकरण तकनीकी प्रक्रिया का एक भाग है जहां वर्गीकृत प्रदत्तों की तालिका के रूप में दर्शाया जाता है। यह आंकड़ों का सारांश पूर्व कर विश्लेषण करने के लिए सुगठित रूप, कंसोलिडेटेड फॉर्म में प्रदर्शित की प्रक्रिया है। इस उद्देश्य के लिए यांत्रिक उपकरणों का भी उपयोग किया जा सकता है और दिल की बहुत अधिक हो तो स्मरणीयन के लिए कंप्यूटर का भी प्रयास किया जा सकता है। यह प्रत को कॉलम और पत्तियों में की एक क्रमबद्ध व्यवस्था है। यह होता है। एक, यह करने की प्रक्रिया की सुविधाजनक बनाता है। दो, इससे सदी का योग करना एवं हड्डियों का पता लगाना सरल होता। तीन, यह विभिन्न संगणन, स्टैटिस्टिकल कंप्यूटेशन के आधार प्रदान करता है। सारणीकरण की सरल एवं जटिल सागियों के रूप में भी वर्गीकृत किया जा सकता है। सरल सारी में परिणाम मुख्य तौर पर एक ही तरह की तालिका में है, जिसमें प्रदत्त की एक ही विशेषता के बारे में बनाया जाता है। दर में परिणाम दो तरह की तालिका में दर्शाए जाने हैं, जिसमें दन की दो पंख विशेषताओं के बारे में जानकारी दी जाती है। प्रदत्तों का विश्लेषण, एनालिसिस ऑफ डेटा के बाद विभिन्न गणितीय और की तकनीकों की मदद कान किया जाता है, जैसे प्रतिशत, औसत, सहसंबंध, कोरिलेशन, प्रति इत्यादि। यह काफी हद तक सुगम और परिमाणात्मक पर निर्भर करता है। गुणात्मक प्रदत्त विश्लेषण, क्वालिटेटिव डेटा एनालिसिस विपणात्मक दृष्टिकोणकार हो सकता है और इसमें मुख्य रूप से कुछ नियम एवं प्रक्रिया हो सकती है।
इसमें शोधकर्ता सामग्री की है। अर्थ मुख्य विषय की करने की सामग्री का विश्लेषण करना इस चरण शामिल है। एक, मुख्य विषय को करना, आइडेंटिफाई द मेन थीम्स. दो, मुख्य विषयों के टू द मेन थीम्स. तीन, मुख्य विषयों के अंतर्गत प्रति को वर्गीकृत करना, classly responses under the main themes. चार, रिपोर्ट के प्रतिक्रियाओं को एकीकृत करना, integrate themes and responses into the text of your report. F F quantitative data analysis. यह निधि अच्छी तरह से और के लिए शाब्दिक प्रश्नावली का उपयोग करने के लिए है। इसमें प्रदत्त का की सेक मैनुअल प्रदन विश्लेषण, मैनुअल डेटा एनालिसिस विश्लेषण उस स्थिति में किया जाता है जब प्रतिवादियों और घरों की बहुत कम हो। यह केवल आवृत्तियों और सरल क्रॉस सारणीय ओप क्रॉस टैबुलेशन की गणना के लिए ही उपयोगी है। कंप्यूटर द्वारा प्रदत्तों का विश्लेषण करना, डेटा अंशा एसिंग कंप्यूटर। यदि आप कंप्यूटर के माध्यम से प्रविश्लेषण करना चाहते हैं, जो आपको इसके उचित प्रोग्रामों से परी होना चाहिए। इस क्षेत्र में कंप्यूटर और सांख्यिकी का ज्ञान एक मह भूमिका निभाना है। विदो के लिए एसपीएसएस इसका सबसे सामान्य सॉफ्ट है। हालांकि डेटा इनपुट लंबी और थका देने वाली प्रक्रिया हो सकती और अगर इसमें डेटा गलत तरीके से प्रेषित किया जाए तो यह आई परिणाम को भी प्रभावित करता है। आईबीएम का कंप्यूटर सांख्यिकीय विश्लेषण कार्यक्रम, जिसको पहले आई भाषा में SPSS statistical package for social sciences कहा जाता है, जिसका नाम बाद में बदलकर SPSS statistical product and service solutions किया गया, पूर्ण सांख्यिकीय प्रक्रिया, योजना, डेटा संग्रह का विश्लेषण, रिपोर्टिंग, प्रविस्तारण आदि का ध्यान रखता है। इसका उपयोग शोधकर्ताओं, सर्वेक्षण कंपनियां और अन्य अनुसंधान संगठनों द्वारा किया जाता है। उपकल्पना का परीक्षण, हाइपोथेसिस टेस्टिंग। प्रदत्त विश्लेषण करने के बाद में उपकल्पना का परीक्षण करने की स्थिति में होना है। पहले किया गया है, ऐसी संभावना होती है कि गुणात्मक अध्ययन में कोई औपचारिक परिकल्पना न हो। परिमाणाध्ययन में देखते हैं कि उपकल्पना का समर्थन कर या उसके विपरीत है। इस उद्देश्य के लिए सांख्यिकीविदों द्वारा विभिन्न परीक्षण विकसित किए गए हैं, जैसे काई वर्ग परीक्षण, the square परीक्षण, एक परीक्षण इत्यादि। यहाँ छात्रों को यह बताना उदर्श के आकार के आधार पर कि परीक्षण स्टैटिस्टिक प्रकार के हो सकते हैं। एक, लघु ज्यादर्श परीक्षण ऑल एंगल टेस्ट, जिसमें न्यादर्श में इकाइयों की सोती है। दो, एप्पल में न्यादर्श में काकी होती है। उपप्रकार के हैं प्राचल में की परीक्षण पैरामेट्रिक टेस्ट, दिन में केआर में कोई की जाती है। अनीत होम नॉन पैरामेट्री टेस्ट की नहीं की जाती है। टेस्ट फाइव रेच हम Wilcoxon page signed bank test अफास medians, red मन वोंग एक टेस्ट आदि। चिकारे परीक्षण की हम आप्रचल सांख्यिकी चित्रामुक्त डिस्ट्रीब्यूशन फ्री परीक्षण की श्रेणी में ही। उपकल्पना का सामान्यीकरण और व्याख्या, जनरलाइजेशंस एंड इंटरप्रिटेशन। यहाँ पर दोहराना आवश्यक है कि सामान्य व्यवहार में उपकल्पना का अर्थ किसी अस्थायी विचार, प्रोविजनल आइडिया में होता है जिसके मेरिट डिमेरिट्स अभी सुनिश्चित नहीं हो पाए ही। सामान्यतः वैज्ञानिक परिकल्पनाएं गणितीय प्रतिरूप मैथमेटिकल मॉडल के रूप में प्रस्तुत की जाती है। जो उपकल्पनाएं अच्छी तरह परीक्षण के सुस्थापित वेल एस्टैब्लिश्ड हो जाती है, उनको सिद्धांत कहा जाता है। यदि कोई शोधकर्ता के पास कोई उपकल्पना नहीं होती तो यह अपने निष्कर्षों की किसी सिद्धांत या सिद्धांतों के आधार पर व्याख्या करता। इससे कई नए प्रश्न उत्पन्न होते हैं जिनका समाधान भविष्य में नए अनुसंधान में दिया जा सकता है। सोपान आठ, स्टेप आठ।
अनुसंधान रिपोर्ट लेखन, राइटिंग अ रिसर्च रिपोर्ट। शोध रिपोर्ट का प्रारूप, रिसर्च रिपोर्ट फॉर्मेट। शोध रिपोर्ट का प्रारूप निम्नलिखित प्रकार से बनाया जा सकता है। निम्नलिखित तालिका में अनुसंधान रिपोर्ट एडिलेड विश्वविद्यालय, the University of Adelaide, Australia द्वारा प्रस्तावित प्रारूप को संक्षेप में दिया गया है। स्वरूपण शैलियाँ, फॉर्मेटिंग स्टाइल्स। अनुसंधान करते समय उन सभी पुस्तकों, पत्रिकाओं और वेबसाइटों की एक सूची बनाएँ जिनका प्रयोग किया गया हो। बाद में स्रोतों की यह सूची आपकी ग्रंथसूची, बिब्लियोग्राफी बन जाएगी। शोध या पेपर में ग्रंथसूची की दर्शाने के लिए मुख्य रूप से दो शैलियाँ प्रयोग में लाई जाती है, जिनका वर्णन नीचे किया हुआ है। अमेरिकन साइकोलॉजिकल एसोसिएशन एपीए और मॉडर्न लैंग्वेज एसोसिएशन एमएलए पत्रों, रिपोर्टों और अकादमिक निबंधों प्रयोग की जाने वाली मुख्य स्वरूपण शैलियाँ हैं। एपीए मुख्य रूप से सामाजिक विज्ञान में प्रयोग किया जाता है, जबकि एमएलए का उपयोग उदार कला, लिबरल आर्ट्स और मानविकी संबंधी विषयों में किया जाता है। इनके द्वारा स्थापित दिशानिर्देश सामग्री, शैली और संदर्भों के लिए समग्र स्वरूपण प्रदान करते हैं। हालाँकि इनमें कई समानताएँ हैं, वहाँ कई अंतर भी हैं। एपीए और एमएलए दोनों में ही निम्नलिखित मूलभूत जानकारियाँ सम्मिलित होती हैं। इनकी लिखने का ढंग मुख्यतः निम्न संदर्भों में अलग अलग होता है। एक, लेखक का नाम। दो, पुस्तक बटा लेख का शीर्षक। तीन, जर्नल शीर्षक। चार, प्रकाशन का वर्ष। पाँच, प्रकाशक। छह, प्रकाशन का स्थान। सात, पृष्ठ संख्या। पेपर स्वरूपण, पेपर फॉर्मेटिंग। एमएलए और एपीए दोनों ही डबल स्पेस पेज, सुपाठ्य बारह बिंदु फॉन्ट और चारों ओर से एक इंच हाशिए का पालन करते हैं। एपीए में सेट किए गए पेपर में चार भाग होते हैं। शीर्षक, पृष्ठ सार, मुख्य काया और संदर्भ सार 150 से 250 शब्द का होता है। इसमें शोध विषय, अनुसंधान प्रश्न, विधियाँ, विश्लेषण और निष्कर्ष आदि का प्रमुख बिंदुओं के रूप में सारांश होता है। सार एक एकल डबल स्पेस पैराग्राफ है। एमएलए के अनुसार स्वरूपित पेपर में अलग शीर्षक पृष्ठ या सार नहीं होता है। इसके दो प्रमुख भाग हैं, पेपर की काया और उद्धरण सूचकांक। शीर्षक पृष्ठ, टाइटल पेज। एपीए शैली में स्वरूपित किए गए पेपर में शीर्षक पृष्ठ सहित प्रत्येक पृष्ठ के शीर्ष पर पृष्ठ शीर्ष लेख का उपयोग करते हैं। पेज नंबर बिल्कुल दाएँ पर रहता है और पेपर का शीट बिल्कुल बाएँ पर होता है। शीर्षक पृष्ठ में शीर्षक लेखक का नाम और संस्थागत संपदा शामिल है। दूसरी ओर मिया स्वरूपित पेपर में प्रथम पृष्ठ पर शीर्षक सम्मिलित है। यहाँ शीर्षक निबंध में केवल दल स्थान से अलग होता है। मिया में पृष्ठ के बाईं और एक शीर्ष लेख होता है, जिसमें लेखक का नाम, प्रशिक्षक का नाम, पाठ्यक्रम और दिनांक शामिल है। शेष पृष्ठों में बाएँ और शीर्षक होता है, जिसमें लेखक का अंतिम नाम और पृष्ठ संख्या शामिल होता है। संदर्भ की शैली, स्टाइल ऑफ रेफरेंसिंग।
एम आई डॉट ए लेखक पृष्ठ उथ पेज प्रारूप का अनुसरण करते हैं और एपीए लेखक तिथि उथ डेट स्वरूप का अनुसरण करते हैं। एपीए शैली में उद्धृत पाठ के बाद लेखक का अंतिम नाम और प्रकाशन का वर्ष कोष्ठक में दिया होता है। एमएलए स्वरूपित पेपर में टेक्स्ट के बाद कोष्ठक में लेखक का अंतिम नाम और पृष्ठ संख्या दिया होता है। एमएलए लेखक का नाम शीर्षक प्रकाशन का स्थाना प्रकाशक वर्ष, ध्यान दें कि वर्ष आखिरी वस्तु है, यूनिवर्सिटी प्रेस का संक्षेप यूपी दिया जा सकता है। उदाहरण एक, Smith John Deconstructing Colonialism the Discourse of the Empire अठारह से अठारह सौ अट्ठानवे। Bloomington Ill Illinois Wesleyan UP उन्नीस सौ अट्ठानवे। उदाहरण दो, Rosenberg Arthur Is there a text in this universe? Studies in Teaching College Astrology 12 1997 उदास स्माइली 221 से 242। एपीए लेखक का नाम, कोष्ठकों में प्रकाशन का वर्ष, शीर्षक। प्रकाशन का स्थाना प्रकाशक विश्वविद्यालय प्रेस को संक्षिप्त रूप में नहीं लिखा जाता है। लटकदार लिखावट, हैंगिंग इंडेंट। याद रखें कि एक ही लेखक द्वारा एक ही वर्ष में प्रकाशित कार्यों को वर्ष ए, बी वर्ष के रूप में लिखा जाता है और वर्णानुक्रम में रखा जाता है। लेखक का पहला नाम संक्षिप्त होता है। उदाहरण एक, स्मिथ जे उन्नीस सौ अट्ठानवे। Deconstructing Colonialism, The Discourse of the Empire, 1837 to 1898. Bloomington, Ill, Illinois Wesleyan University Press. उदाहरण दो, रोजनबर्ग ए उन्नीस सौ सत्तानवे। Is there a text in this universe? Studies in Teaching College Astrology. बारह दो सौ इक्कीस से दो सौ बयालीस। एमएलए का उपयोग लेखक पेज तथा आपका उपयोग लेखक तिथि के लिए किया जाता है। साथ ही एमएलए का उपयोग साहित्य के लिए किया जाता है तथा शास्त्र जैसे विषयों के लिए किया जाता है। एपीए का उपयोग समाज एपीए में रेफरेंसेस शब्द का उपयोग किया जाता है तथा एमएलए में वर्क सीटेड का उपयोग किया जाता है। शोध निबंध एवं शोध प्रबंध, डिसर्टेशन एंड थीसिस। भारत एवं यूरोप में शोध निबंध की परिणति स्नातकोत्तर पोस्ट ग्रेजुएट की उपाधि है, जैसे कि एम एस बटा एम टेक, एम एस सी बटा एम फिल इत्यादि। शोध प्रबंध की परिणति doctor of philosophy P H dot D होती है। संयुक्त राज्य अमेरिका में स्थिति विपरीत है, वहां शोध निबंध से डॉक्टरेट की डिग्री मिलती है एवं शोध प्रबंध में स्नातकोत्तर की। शोध निबंध में यह माना जाता है कि शिक्षार्थी को एक वस्तु विशेष में निष्कर्ष पर पहुंचने के लिए नई जानकारी का होना पर्याप्त है। इसमें पहले से ही ग्रहण जानकारी के आधार पर नए निष्कर्ष निकाले शोध निबंध में कम समय चाहिए। दूसरी ओर शोध प्रबंध में वास्तविक अनुसंधान में उपक पुष्टि, स्वीकार या अस्वीकार करना अनिवार्य है। शोध प्रबंध में अधिक चाहिए होता है। अनुसंधान आचार नीति, रिसर्च एथिक्स। अनुसंधान आचार नीति के लिए मुख्य दृष्टिकोण। एक आचार विषयक दृष्टिकोण, डिओंटोलॉजिकल अप्रोच। इस दृष्टिकोण के अनुसार अनुसंधान में नैतिकता को सुनिश्चित करने के लिए सार्वभौमिक कोड होना चाहिए। यह एक प्रकार परम सिद्धांत, एब्सोल्यूट प्रिंसिपल्स है जिनकी चुनौती नहीं है जा सकती है।
दो, नैतिक संदेहवाद दृष्टिकोण, एथिकल स्केप्टिसिज्म अप्रोच। इस दृष्टिकोण के अनुसार अनुसंधान में नैतिक को सुनिश्चित करने के लिए सार्वभौमिक कोड नहीं हो, नैतिक मापदंड देश या काल के आधार पर परिवर्तनीय है, ये सापेक्ष रिलेटिव है। तीन, उपयोगितावाद दृष्टिकोण, यूटिलिटेरियनिज्म अप्रोच। शोध में नैतिकता के बारे में निर्णय उससे होने वाले लाभ और उस पर होने वाले व्यय की तुलना करने के बाद ही लिया जाना चाहिए। यदि शोध अध्ययन से उत्पन्न होने वाले अपेक्षित लाभ अपेक्षित जोखिम से अधिक है तो ऐसा शोध नैतिक माना जाना चाहिए। अनुसंधान में हितधारक, स्टेक होल्डर्स इन रिसर्च। अनुसंधान में कई हितधारक होते हैं जिनका नैतिकता से प्रत्यक्ष संबंध और किसी भी प्रकार की अनैतिक गतिविधि से प्रभावित हो सकते हैं। इनमें मुख्य रूप से प्रतिभागी या न्यादर्श हैं जिनसे आंकड़े प्राप्त करने होते हैं। दूसरा तिचारक शोधकर्ता को माना जा सकता है। इसके अलावा निधियन एजेंसी और गृहतर समाज भी इसके हितधारक है। प्रतिभागियों से संबंधित नैतिक मुद्दे, एथिकल इश्यूज रिलेटिंग ओ पार्टिसिपेंट्स। एक, जानकारी एकत्रित करना, कलेक्टिंग इंफॉर्मेशन। शोधकर्ता सबसे पहले शोध से संबंधित जानकारी प्राप्त करता। अनुसंधान के बिना समाज में कोई भी बौद्धिक प्रगति या विकास नहीं होता है। इसलिए शोधकर्ता की गांव में भिन्न बातों पर विचार करके वर्तमान परिस्थिति में सुधार करने की आवश्यकता होती है। दो, प्रतिभागियों की सहमति प्राप्त करने का प्रयास करना, सीकिंग कंसेंट ऑफ पार्टिसिपेंट्स। डीफा की अध्ययन में भागने की सहमति प्राप्त होती है, उनकी और प्रक्रियाओं के बारे में पर्याप्त जानकारी दी जाती है ताकि ये तर्कशील। प्रोत्साहन राशि प्रदान करना, प्रोवाइडिंग इंसेंटिव्स। लोग प्रोत्साहन राशि के कारण शोध अध्ययन में भाग है कि ये अध्ययन के महत्व से प्रेरित होते हैं। चार, संवेदनशील जानकारी प्राप्त करना, सीकिंग सेंसिटिव इंफॉर्मेशन। कुछ लोग जानकारी को संवेदनशील एवं गोपनीयता के रूप में मानते हैं। उनकी आय, उम्र, वैवाहिक स्थिति आदि के बारे में पूछना उनकी निजी जीवन में हस्तक्षेप के रूप में माना जा सकता है। हालांकि यह जानकारी अनैतिक नहीं हो सकती यदि प्रतिभागियों को शोध में पहले ही पर्याप्त समय देकर इन सब के बारे में स्पष्ट कर दिया जाए। पांच, प्रतिभागियों को नुकसान पहुंचने की संभावना, possibility of causing harm to the participants. उदास स्माइली। जब हम प्रतिवादी रिस्पोंडेंट से प्रदत्त डेटा एकत्रित करते हैं या प्रयोगों में किसी विषय को शामिल करते हैं तो हमें सावधानीपूर्वक यहाँ लेना चाहिए कि उनकी भागीदारी से उन्हें किसी प्रकार के नुकसान की संभावना तो नहीं है। छह, गोपनीयता बनाए रखना, मेंटेनिंग कॉन्फिडेंशियलिटी। अनुसंधान में एक प्रतिवादी की जानकारी को दूसरे प्रतिवादी से साझा करना अनैतिक है और प्रतिवादी द्वारा दी गई जानकारी की गोपनीय रखा जाना चाहिए। शोधकर्ता से संबंधित नैतिक मुद्दे, ethical issue relating to the researcher. एक, पूर्वाग्रह से बचना, अवॉइडिंग बायस। अनुसंधान प्रक्रिया में वस्तुनिष्ठता, ऑब्जेक्टिविटी का अर्थ है पूर्वाग्रह से बचना। यह अनैतिक माना जाता है। पूर्वाग्रह तथ्यों को जानबूझकर छुपाने का प्रयत्न है। दो, उपचार के प्रावधान या अभाव, प्रोविजन और डेप्रिवेशन ऑफ अ ट्रीटमेंट। यह चिकित्सा संबंधी शोध मामले में विशेष रूप से सत्य है। तीन, अनुचित शोध पद्धति का प्रयोग, यूजिंग इनएप्रोप्रिएट रिसर्च मेथडोलॉजी। अनुसंधान में अधिक पक्षपातपूर्ण नमूना विधि या प्रक्रिया का जानबूझकर उपयोग करना अनैतिक है। चार, गलत रिपोर्टिंग, इनकरेक्ट रिपोर्टिंग। यह शोधकर्ता के हितों को ध्यान में रखकर किया जाता है।
पाँच, जानकारों का अनुचित उपयोग inappropriate use of the information कई बार संगठन में जानकारी का अनुचित उपयोग व्यक्तियों को नुकसान पहुँचाने के लिए किया जाता है। अनुसंधान को अधिक नैतिक बनाने के लिए महत्वपूर्ण। Important measures to make research more ethical. एक, सूचित सहमति इन्फॉर्म्ड कंसेंट जिन व्यक्तियों की सहमति प्राप्त होती है, ये अनुसंधान में स्वैप से भागीदार होते हैं और वे किसी भी समय शोध अध्ययन से निकल सकते हैं। दो, रक्षात्मक अनुसंधान अभिकल्प प्रोटेक्टिव रिसर्च डिजाइन इसके अंतर्गत हानिकारक प्रभावों के घटने, उनकी गंभीरता आदि को शामिल किया जाता है। तीन, स्क्रीनिंग स्क्रीनिंग इसमें शोध अध्ययन के लिए उन व्यक्तियों का चयन करने का प्रयास किया जाता है जो संभावित जोखिम के लिए उच्च सहिष्णुता टॉलरेंस दिखाते हैं। चार, पायलट अध्ययन पायलट स्टडी पायलट अध्ययन से अनुसंधान के दौरान प्रदत्तों को एकत्रित करते समय होने वाली संभावित हानियों के बारे में अधिक स्पष्टता सामने आती है, उनका आकलन किया जा सकता है और उनसे बचने के बारे में प्रभावी उपाय किए जा सकते हैं। पाँच, वाई प्रस्ताव की समीक्षा आउटसाइड प्रपोजल रिव्यू उदास स्माइली दूसरों के द्वारा अनुसंधान प्रस्तावों की समीक्षा करना जोखिम को कम करने में सहायक पूर्वावधान है। छह, संख्यावसायिक कूट प्रोफेशनल कोड्स संव्यावसायिक कूट की दो विशेषताएँ विचार विमर्श के लिए महत्वपूर्ण हैं। ए, संख्यावसायिक कूटों को पेशेवरों के विस्तृत शोध अनुभवों द्वारा आगमन रीति से विकसित किया गया है। बी, यह कूट शोधकर्ताओं को उनके शोध के उत्तरदायित्व पर अधिक जोर देते हैं। सात, सरकार के नियम गवर्नमेंट रेगुलेशंस उदास स्माइली सरकार के नियम जैसे राज्य और केंद्रीय कानूनों का निर्माण समाज एवं उसके व्यक्तियों की रक्षा या हितों को ध्यान में रखकर किया जाता है। इसी प्रकार शोधकर्ताओं को भी निश्चित पूर्वावधान प्रिकॉशन लेने की आवश्यकता है। शोधगंगा और शोधगंगोत्री ये दोनों इन्फ्लिबनेट, जिसका वर्णन आठवें अध्याय में किया गया है, द्वारा स्थापित डिजिटल रिपॉजिटरी है। अब शोधकर्ताओं को अपना शोध कॉम्पैक्ट डिस्क सीडी में स्टोर कर इन पर भी अपलोड करना होगा। इससे भावी या वर्तमान शोधकर्ताओं की शोध के लिए स्त्रीत मिल सकते हैं एवं शोध चोरी प्लेजरिज्म की समस्या पर भी नियंत्रण किया जा सकता है। पेपर प्रस्तुति, आलेख, कार्यशाला, सेमिनार, सम्मेलन और संगोष्ठी। पेपर प्रस्तुति, पेपर प्रेजेंटेशन। पत्र को एक निबंध या सेमिनार में शोध निबंध और पत्रिका में प्रकाशित निबंध के रूप में परिभाषित किया गया है। यह शोध प्रयास या बौद्धिक अभ्यास का एक परिणाम है। अनुसंधान में शोध पत्र के लिए साहित्य प्रत संग्रह आदि आवश्यक होते हैं। यह आमतौर पर पत्रिका की संपादकीय नीति का अनुसरण करती पद पर आधारित नहीं होते। यह शोध के तथ्यों को तार्किक कर्म और स्पष्ट शैली में प्रस्तुत करता है। यह विश्लेषणात्मक या तार्किक हो सकते हैं। आलेख लेखन, आर्टिकल राइटिंग। एक आलेख संभावित रूप से आपके शोध को प्रसारित करने और एक प्रकाशन रिकॉर्ड स्थापित करने के लिए सबसे कुशल साधन है। इसको शोध की समालोचना के रूप भी लिखा जा सकता है। शैक्षणिक जीवन के क्षेत्र जैसे कि रोजगार प्राप्त करना और अनुसंधान अनुदान जीतना भी एक अच्छे प्रकाशन रिकॉर्ड पर निर्भर करता है। आलेख मुख्य तौर पर प्रकृति में जानकारीपूर्ण होते हैं, जो कि शोध विषय को सामान्य रूप से संबोधित करते हैं, जिसमें एक समस्या या प्रश्न, शोध विधि, डेटा, निष्कर्ष, तुलना आदि शामिल रहते हैं। शोध लेख विशेष रूप से एक सहकमों की समीक्षा में पाया जाता है।
वैज्ञानिक या चिकित्सा पत्रिका, जैसे कि जर्नल ऑफ चिकित्सा अनुसंधान आदि में प्रकाशित होता है। आलेख चार प्रकार के हो सकते हैं। एक, अर्थ प्रकाशक एक्सपोजिटरी। दो, वर्णनात्मक डिस्क्रिप्टिव। तीन, प्रेरक परसुएसिव। प्रेरक लेखन अन्य लोगों को अपने दृष्टिकोण के आसपास लाने का प्रयास करता है। चार, कथा नैरेटिव। इसमें चरित्र और संवाद होंगे। आलेख को लिखे जाने के निम्न चरण हो सकते हैं। एक, परिचय। यहाँ विचारों की मौलिकता, विचारों का महत्व, लेखन की गुणवत्ता सबसे महत्वपूर्ण मानदंड है। दो, अमूर्त बनाना राइटिंग एब्स्ट्रैक्शन। यह एक दो सौ से तीन सौ शब्द का दस्तावेज है जो लेख का संक्षिप्त सारांश या विवरण प्रदान करता है, पृष्ठभूमि, तरीके, परिणाम और निष्कर्ष, लेकिन यह सब विषय पर भी निर्भर करता है। एक प्रकाशित पेपर के हिस्से के रूप में एक सार भी आवश्यक है। इसका उद्देश्य रुचि को आकर्षित करना और संभावित पाठकों को प्रेरित करना है। तीन, लेख लिखना। इसमें मुख्य रूप से परिचय, विधि, परिणाम, चर्चा और निष्कर्ष शामिल है। चार, फ्री राइटिंग और जेनेरिक राइटिंग। फ्री राइटिंग का विचार आपकी शुरू करने के लिए और यह सुनिश्चित करने के लिए कि आप लिखना जारी रखें। यह याद रखना महत्वपूर्ण है कि एकमात्र व्यक्ति जो आपके इस लेखन को पढ़ेगा, यह आप ही है। इस चरण में वर्तनी की गलतियां, खराब व्याकरण और खराब लिंकिंग समस्याएं नहीं हैं। पांच, महिमा साझा करना। इसमें मूल रूप से अधिक गहन उत्पाद बनाने के लिए विचारों की पूलिंग शामिल है, प्रूफरीडर्स तक आसान पहुंच और तेज वितरण। छह, पाठ को परिष्कृत करना। प्रकाशन से पहले आपके लेख की समीक्षा अन्य शैक्षणिक विशेषज्ञों द्वारा की जाएगी, न कि आपका लेख प्रकाशन के योग्य है या नहीं। सात, सबमिशन। एक बार जब आप एक लेख प्रस्तुत करने के तैयार हो जाते हैं और एक पत्रिका का चयन कर लेते हैं, तो सर्वा करने की प्रक्रिया उतनी ही सरल होती है जितना कि पत्रिका है लिए संपर्क विवरण खोजने और उनके दिशानिर्देश का पह करने में। कृपया अपने लेख को विभिन्न पत्रिकाओं में भेजने प्रलोभन के आगे न झुकें। संगोष्ठी सिंपोसियम। यह आमतौर पर एक औपचारिक सभा है जिसमें विशेषज्ञ किसी संबंधी विषय को लघु रूप में संबोधित करते हैं और बाद में उन विषयों से संबंधी प्रश्नों के उत्तर देते हैं। यह विशेष रूप से प्रतिभागियों को दर्शक या श्रोताओं के रूप में संबोधित करता है और प्रस्तुतियां भी तैयार की जाती है। संगोष्ठ को एक पत्रिका के रूप में किसी विशेष विषय पर लेखन से भी परिभाषित किया गया है। संवर्धन कोलोक्वियम। यह विशेष रूप से एक शैक्षिक सभा होती है जिसमें विशेषज्ञ संबंधित विषय को संबोधित करते हैं और फिर उन विषयों से संबंधित प्रश्नों का उत्तर देते हैं। संवर्धन अच्छी तरह से शिक्षित लोगों के लिए लक्षित होता है, न कि विशिष्ट दर्शकों के लिए। सम्मेलन कॉन्फ्रेंस। सम्मेलन कई लोगों की एक सभा होती है जिसमें लोग किसी विषय के बारे में विचार विमर्श करते हैं। इसमें सभी सहभागी अपनी अपनी प्रस्तुतियां भी देते हैं। सहभागी व्यावसायिक प्रवृत्तियों और घटनाक्रम के बारे में जानकारी प्राप्त करने की अपेक्षा रखते हैं। यह एक शैक्षिक सम्मेलन, व्यावसायिक सम्मेलन, अभिभावक शिक्षक सम्मेलन या शांति सम्मेलन हो सकता है। Seminar seminar.
किसी विश्वविद्यालय में किसी विषय के विशेषज्ञों की लघु कक्षा, इसे हम कुछ घंटे के नियत समय का अनुशीलन सत्र भी कह सकते हैं। ये साप्ताहिक या मासिक आवर्ती रिकरिंग का भी हो सकता है और हर चार हम संबंधित विषयों या उप विषयों के अलग अलग विशेषज्ञों को बुला सकते हैं। इसमें लक्षित श्रोता भी विषय से संबंधित होते हैं और थे इसमें सक्रिय भागीदारी भी करते हैं। सेमिनार या संवर्धन मुख्यतः अकादमिक परिवेश में होते हैं। वेबिनार्स या वेब कॉन्फ्रेंस, वेबिनार्स और वेब कॉन्फ्रेंस जय वेबिनार या सम्मान इंटरनेट की सहायता से आयोजित किए जाए तो उनको विना या कहता है। कमिंग एक ऑनलाइन सेवा में प्रतिभागी इंटरनेट के माध्यम से आईपी करटक और कर सकते हैं। इस एपीआईपी का और माइक्रोफोन का सम्मेलन से जून के लिए प्रयोग करते हम उभी करते हैं, जिनमें के बैठने के लिए स्थान होता है। वेब पीटीसी कार्यशाला, वर्कशॉप पासमार मर्यादा केंद्रित होती है। इससे छात्रों को नए कौशल का अवसर मिलता है। यह ज्यादातर यांत्रिक प्रशिक्षण के लिए उपयुक्त मानी जाती है और कभी हो सकते हैं। प्रभाव कारक इम्पैक्ट फैक्टर। प्रशंसा पत्र की औसत संख्या द्वारा एक शैक्षिक पत्रिका के प्रभाव कारक को दर्शाया जाता है। उच्च प्रभाव कारकों से संबंधित पत्र पत्रिकाओं की अधिक महत्वपूर्ण माना जाता है। ग्यारह सूचकांक एक ऐसी सूची है जो कि किसी वैज्ञानिक या छात्र के कार्य के प्रभाव एवं उत्पादकता दोनों को मापने का प्रयास करता है। सूचकांक ग्यारह सूचकांक की तरह है और यह एक प्रशंसा पत्र का औसत है। एक से दस सूचकांक एक लेखक द्वारा लिखी गए शैक्षणिक प्रकाशनों की संख्या को इंगित करता है। शोध में आईसीटी का उपयोग। शोध में आईसीटी का उपयोग बहुत व्यापक है। इसके बिना आज एक वैज्ञानिक अनुसंधान परियोजना की कल्पना करना मुश्किल है। कई शोध अध्ययन कंप्यूटर और विशेष रूप से आईसीटी के उपयोग के बिना नहीं किए जा सकते हैं, जहां पर जटिल संगणना, डेटा विश्लेषण और मॉडलिंग की आवश्यकता होती है। वैज्ञानिक शोध में कंप्यूटर का उपयोग अध्ययन के सभी चरणों में किया जाता है। सांख्यिकीय विश्लेषण उपकरण स्टैटिस्टिकल एनालिसिस टूल्स एसपीएसएस का अर्थ है statistical package for social sciences. यह सामाजिक विज्ञान के लिए सांख्यिकीय पैकेज है। यह निम्नलिखित विशेषताएं प्रदान करता है। एक, डेटा दृश्य और परिवर्तनशील दृश्य प्रदान करता है। दो, सांख्यिकीय निष्कर्ष। तीन, सहसंबंध और प्रतिगमन विश्लेषण। चार, विचरण का विश्लेषण। पांच, गैर पैरामीट्रिक परीक्षण। छह, परिकल्पना परीक्षण, T test, chi square, Z test, ANOVA, Fisher आदि। सात, बहुभिन्नरूपी डेटा विश्लेषण। आठ, आवृत्ति वितरण। एक, लाइन, स्केटर। चार, आगेव, हिस्टोग्राम, पाई चार्ट के लिए विभिन्न ग्राफ का उपयोग करके डेटा एक्सपोजर। डेटा विश्लेषण उपकरण, data analysis tool, spreadsheet, packages. एक कंप्यूटर अनुप्रयोग है जो एक पेपर वर्कशीट का अनुकरण कई कोशिकाओं को प्रदर्शित करता है जो एक पंक्ति और स्तंभों एक ग्रिड बनाते हैं, प्रत्येक कोशिका जिसमें अल्फान्यूमेरिक मान होते हैं।
Microsoft Excel. 1 2 3.
परिकल्पना परीक्षण टी डेटा विश्लेषण उपकरण data analysis tool spreadsheet packages. एक कंप्यूटर अनुप्रयोग है जो एक पेपर वर्कशीट का अनुकरण कई कोशिकाओं को प्रदर्शित करता है, जो एक पंक्ति और स्तंभों एक ग्रिड बनाते हैं, प्रत्येक कोशिका जिसमें अल्फान्यूमेरिक मान होते हैं। माइक्रोसॉफ्ट एक्सेल लोकप्रिय स्प्रेडशीट सॉफ्टवेयर है। अन्य स्प्रेडशीट केस है लोटस एक फरवरी 2003 Quadri Pro, Javelin Plus, Multiplane, Viscalc, SuperCalc, Plan Perfect आदि। अन्य सांख्यिकी उपकरण S S S plus, Lisle, EViews आदि। Word processor package. एक शब्द प्रोसेसर, दस्तावेज तैयारी प्रणाली, एक आईसीटी अनुप्रयोग है जिसका उपयोग किसी भी प्रकार के मुद्रण योग्य सामग्री के उत्पादन, रचना, संपादन, स्वरूपण और संभवतः मुद्रण सहित के लिए किया जाता है। प्रोसेसिंग शब्द package Microsoft Word, WordStar, Word Perfect, Softword, Akshar, Gujarati, अमीपी आदि। प्रस्तुतिकरण सॉफ्टवेयर। एक प्रस्तुति कार्यक्रम एक कंप्यूटर सॉफ्टवेयर पैकेज है जिसका उपयोग सूचना की प्रदर्शित करने के लिए किया जाता है। सामान्य रूप से स्लाइड शो के रूप में इसमें मुख्य रूप से तीन प्रमुख कार्य होते हैं। एक, संपादक जो पाठ को सम्मिलित करने और प्रारूपित करने की अनुमति देता है। दो, सामग्री को प्रदर्शित करने के लिए ग्राफिक चित्रों और एक स्लाइड शो प्रणाली को सम्मिलित करने और चर बदलाव करने की विधि। यहाँ यह प्रस्तुति पैकेज है Microsoft PowerPoint, Lotus Freelance Graphics, Corel Presentations, Apple Keynote एते। Database management system DBMS. Database जानकारी का एक संगठित संग्रह है। एक डीबीएमएस एक सॉफ्टवेयर है जो एक डेटाबेस को प्रबंधित करने के लिए डिजाइन किया गया है। विभिन्न डेस्कटॉप डेटाबेस में माइक्रोसॉफ्ट एक्सेस पैराडॉक्स, धसे या धसे, FoxBase, FoxPro Visual FoxPro, FileMaker Pro आदि का प्रयोग किया जा सकता है। बहुस्तरीय समर्थन करने वाले वाणिज्यिक database server Oracle, MSSQL Server, Sybase, Ingers, Informix, DB दो यूडीबी, टीबीएम, यूनिटी, इंटेग्रल आदि है। विभिन्न ओपन सोर्स डेटाबेस पैकेज है माईएसक्यूएल, पोस्टग्रेसक्यूएल, फायरबर्ड आदि हैं। ब्राउजर ब्राउजर एक बार एक सॉफ्टवेयर एप्लीकेशन है जो उपयोगकर्ता को टेक्स्ट के साथ प्रदर्शित करने और बात करने में सक्षम बनाता है। चित्र, वीडियो, संगीत, खेल और अन्य जानकारी आमतौर पर एक साइट पर वेब पेज पर स्थित होती है। उदाहरण Microsoft Internet Explorer, Mozilla Firefox, Opera, Netscape Navigator, Chrome, Google browser, Safari आदि हैं। इंटरनेट उपकरण, internet tools, search engine, Google, popular search engine, Yahoo, web crawler, Excite, AltaVista. Online data बटा दस्तावेज प्रबंधन, ऑनलाइन दस्तावेज प्रबंधित करने के लिए Dropbox, Google Drive, Google Docs, MS SkyDrive free, Microsoft तीन सौ पैंसठ पेड वर्जन। ऑनलाइन डेटा संग्रह विभिन्न उपयोगकर्ताओं से ऑनलाइन है एकत्र करने के लिए। Online forms, online questionnaires, online surveys, collaboration tools, Skype, voice and video conferencing.
Google Hangouts voice and video conferencing. आधुनिक अनुसंधान उपकरण modern research tools. Zotero, Evernote. बहुविकल्पी प्रश्न मल्टीपल चॉइस क्वेश्चंस। अनुसंधान परिचय एवं अभिलक्षण रिसर्च इंट्रोडक्शन एंड कैरेक्टरिस्टिक। एक अमेयात्पर्य है। एक पूर्ण व्यवस्थित सिस्टमैटिक गतिविधि है। यह केवल शैक्षिक प्रयोजनों के लिए आयोजित किया जाता है।